अपर्णा बिष्ट यादव, तो किसी ने बड़ी दिलचस्प टिप्पणी की ट्विटर पे कि ये एक इकलौता ऐसा ट्रांसफ़र है जिससे सपा भी खुश है, भाजपा भी खुश है। अपर्णा क्या आपके पास टिकट मांगने के लिए आई थी लखनऊ कैंट की सीट से? कई लोगों ने कहा कि अखिलेश भैया से पूछिएगा कि वो तो करहल से पर्चा भर रहे हैं, डिम्पल जी कहाँ से पर्चा भरेंगी? अपोजिशन आपको प्रो मुस्लिम साबित करना चाहता है और दूसरा लॉ एंड ऑर्डर को लेकर लगातार आपकी एक खास तरह की इमेज बनाई जाती है।
हिटलर के ज़माने में केवल एक प्रोपेगेंडा मिनिस्टर था, ये पूरी सरकारी प्रोपेगेंडा फैलाती है।
आपने कहा आप सत्ता में आए तो पेंशन व्यवस्था लाएंगे। जब ये पेंशन व्यवस्था खत्म की गई थी 2004-5 में, तब आपके पिताजी Mulayam Singh Yadav जी की सरकार थी। लोगों ने सवाल किया तब तो कुछ किया नहीं, अब कैसे मान लें?
आपने टोटी की बात की, हमने कहा चिलम है। वहाँ बनारस गए होंगे, घाटों पे देखा होगा आपने, साधु संत चिलम लेते हुए खराब बात थोड़ी है। हम क्या खराब बात कर रहे हैं? हाँ, गंगा जल से घर धुलाना खराब बात है।
Akhilesh Yadav जी और योगी आदित्यनाथ जी की बातचीत कभी हुई है? कभी आप लोग मिले हैं?
नहीं, मैं एक आध बार किसी फंक्शन में मिल गया हूँ, नेताजी के यहाँ मिल लिया हूँ मैं, या उनका जन्मदिन है तो फ़ोन कर लिया, उन हमारा जन्मदिन है तो उन्होंने फ़ोन कर लिया, इसके अलावा नहीं मुलाकात हुई कभी। मुख्यमंत्री जी घर आए नेताजी का हालचाल लेने, तो देखते हैं वो तस्वीर कई बार आती है। हमने तय किया नेताजी के यहाँ एक संस्था का फॉर्म रखवा दिया है, जो आए उसको पहले Samajwadi party का सदस्य बना दो।
स्वतंत्र देव सिंह भी अपने इंटरव्यू में कह रहे थे कि मैंने उनको राधे राधे का अंगवस्त्र पहनाया तो वो पहने रहे, उन्होंने बड़ा सम्मान किया।
अच्छा, हमारे कुल के भगवान है, हम नहीं मानेंगे तो तुम मानोगे क्या? ये क्या बात हुई? उत्तर प्रदेश के पहले मुख्यमंत्री होंगे किसी जेल में घंटा नहीं, एक घंटा नहीं, दो घंटा नहीं, तीन तीन घंटे रहे हैं।
किस जेल में?
आप जानकारी करिए। और हमारे मुख्यमंत्री तो कमाल के हैं, साढ़े चार साल में बिजली के कारखाने का नाम नहीं रट पाए। अगर उन्होंने एक भी बार ये कहा हो कि three into six sixty super critical thermal plant हमने लगवाए हैं।
राम भक्तों पर गोली चलवाने वाले, इस नैरेटिव को चलाया जाता है अभी जो
देखिए, गाना तो एक ही चल रहा है, जो अभी एक राठौड़ ने गाना गाया है।
नेहा सिंह राठौर। कांग्रेस के खेमे की तरफ से भी और सपा के खेमे की तरफ से भी लास्ट तक वेट एंड वॉच की पॉलिसी अपनाई गई, लेकिन बातचीत का दरवाज़ा खुला रहा ताकि गठबंधन की गुंजाइश बन सके। Were you in talk with Congress people? अभी कांग्रेस में नेता हैं और कई लोग कह रहे हैं कि शायद वो सपाई हो जाएं, राज बब्बर, सत्य है कि अखिलेश जी ओवैसी जी के साथ गठबंधन में इतना हिचक क्यों रहे हैं?
आ, मेरी और उनके दल से कोई बातचीत नहीं हुई।
आम आदमी पार्टी के नेता और राज्यसभा सांसद संजय सिंह, वहां पे गरारी कहाँ फंस गई, कहाँ अटक गया मामला? इस बार ब्यूरोक्रेसी में बड़ी चर्चा है कि आप कुछ अधिकारियों से बहुत नाराज हैं। इमरान मसूद प्रकरण में हुआ क्या? नौजवानों ने पूछा है कि कोविड में उनके दो साल वेस्ट हो गए, क्या आप एज रिलैक्सेशन देंगे दो साल का?
नहीं, एज रिलैक्सेशन
अच्छा, लोग ये भी पूछते हैं कि अखिलेश जी से पूछ लीजिएगा, आपने वैक्सीन लगवाई अभी कि नहीं? तेजस्वी के भाई हैं तेज प्रताप, अखिलेश जी से उनको बड़ा प्रेम है, कहीं दर्शन वर्शन करने भी जाते हैं तो वीडियो कॉल ठोक देते हैं आपको, और आप मीटिंग में भी होते हैं तो उठाते हैं, ये सत्य है?
ठीक बात है। मैं अपनी जेब में अन्न की पोटली लेके चलता हूँ और मैं हर एक को संकल्प दिलाता हूँ कि संकल्प लीजिए और भारतीय जनता पार्टी को हटाइए।
लोगों ने ये कहा जी नहीं, मैं मान रहा हूँ, मैंने तो कोई शुबहा नहीं किया।
नहीं, मैं रखे हूँ, मैं रखे चलता हूँ। <laughs> नहीं, मैं हर एक से संकल्प दिलाता हूँ, अगर आप चाहें आप भी ले सकते हैं संकल्प।
अच्छा जी, पत्रकारों का एक, एक संकल्प रहे कि पक्ष प्रतिपक्ष सबसे सवाल करें।
Jamghat Lallantop का वो मंच जहां सत्ता के दावेदारों से सवाल पूछे जाते हैं, आपके हिस्से के, अपने हिस्से के। Jamghat में हमने पहले अंक में बात की उत्तर प्रदेश के मौजूदा मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ से, और तब से ही लगातार कमेंट्स आ रहे थे कि आप उत्तर प्रदेश के पूर्व मुख्यमंत्री और सपा के राष्ट्रीय अध्यक्ष Akhilesh Yadav जी से कब बात करेंगे। आपका इंतज़ार पूरा हो गया, इंतज़ार हमें भी था, बहुत सारे सवाल आ रहे थे पूरे प्रदेश से, तो आप Jamghat में शिरकत कर रहे हैं, आपका बहुत बहुत स्वागत है।
हाँ, मैं धन्यवाद देता हूँ आपके Jamghat के कार्यक्रम में बुलाने के लिए।
जी। आ, सिंबल बट रहे हैं, समय की बड़ी कमी है, सीधे मुद्दे पर आ जाते हैं, भूमिकाओं का वक्त बीत गया है। आपकी पहली लिस्ट आई बीते दिन, भाजपा लगातार ये इल्ज़ाम लगा रही थी कि गुपचुप सिंबल बांट रहे हैं विद्रोह के डर से और इसीलिए पूरी कंसोलिडेटेड लिस्ट जारी नहीं कर रहे हैं, जबकि रालोद की एक लिस्ट पहले आई थी। इस आक्षेप पर आपकी क्या टिप्पणी है?
भारतीय जनता पार्टी को परेशानी क्या है?
जी।
हम टिकट दे रहे हैं, लोग अपना ए बी फॉर्म ले जा रहे हैं, पर्चे की तैयारी कर रहे हैं और बाकायदा, क्योंकि जिस व्यक्ति को टिकट मिल जाता है, आज का समय ऐसा है कि वो व्हाट्सएप पर अपने दोस्तों को, सहयोगियों को, क्षेत्र के लोगों को बता रहा है, फेसबुक पे अपडेट कर दे रहा है, डिजिटल प्लेटफॉर्म पे डाले दे रहा है, कोई बात छिपती नहीं है। तो भारतीय जनता पार्टी को ये सोचना चाहिए, Samajwadi party सूची बाकायदा हर फेसेस की लाना चाहती थी और अभी हमने बड़ी संख्या में अपने प्रत्याशी घोषित कर दिए हैं।
एक सौ उनसठ।
हाँ, प्रत्याशी हमारे घोषित होंगे और बहुत जल्दी देखेंगे आप कि सभी पार्टी के प्रत्याशी घोषित हो जाएंगे।
अच्छा। अखिलेश जी, एक हैशटैग और भाजपा चला रही थी, कल आपकी सूची आई, कल ही वो हैशटैग चल रहा था, पाक प्रेमी अखिलेश। आपने इकोनॉमिक टाइम्स नाम के अखबार को एक इंटरव्यू दिया था जिसमें आपने बीजेपी की स्ट्रेटजी पर बात की थी। क्या आप दर्शकों को बताना चाहेंगे वो पूरा प्रसंग क्या था और इस हैशटैग पर आपकी क्या टिप्पणी है?
कि भारतीय जनता पार्टी कभी भी असली मुद्दों पे नहीं लड़ना चाहती और वो जानबूझ करके वो मुद्दे उठाती है जिस मुद्दे से कहीं ना कहीं खाई पैदा हो समाज में, या उन मुद्दों को उठाती है जिन मुद्दों से उसे लाभ पहुंचे।
जी।
स्वाभाविक है, पॉलिटिकल पार्टी है, वो सवाल उठाएगी। इधर मैं जब से भारतीय जनता पार्टी ने ऐसे सवाल उठाए और जब से अन्याय अत्याचार किया है किसानों पे, मैं अपनी जेब में अन्न की एक पोटली लेके चलता हूँ
आपने प्रेस कॉन्फ्रेंस भी की थी।
और अन्न की पोटली इसलिए लेके चलता हूँ कि मैं हर एक से समर्थन मांगता हूँ कि अन्नदाता के साथ जो अन्याय अत्याचार हुआ है, अन्याय अत्याचार करने के खिलाफ मतदान करेंगे, उन्हें हटाएंगे कि नहीं हटाएंगे। और कहो तो मैं अभी पोटली निकाल के मैं आपको भी दिखा सकता हूँ और आप चाहें तो आप भी अन्नदाता के खिलाफ जिन्होंने अन्याय किया उनके खिलाफ संकल्प ले सकते हैं। तो भारतीय जनता पार्टी को तकलीफ ये है कि किसान के सवाल पर वो बहस नहीं करना चाहते। उनका संकल्प पत्र उठाइए, पहला पन्ना ये है कि किसानों की आय दोगुनी हो जाएगी। मैंने मुख्यमंत्री जी का भाषण सुना और कई बार स्टेटमेंट सुना, उन्होंने ये कहा कि 2022 तक किसानों की आय दोगुनी हो जाएगी। आज 2022 है, चुनाव में हम जा रहे हैं, किस फसल की, किस किसान की आय दोगुनी हो गई ये भारतीय जनता पार्टी बताए। और जिस समय महंगाई बढ़ जाए, महंगाई दोगुनी हो जाए, कमाई आदि होने लगे, तो कैसे खुशहाली आएगी? तो जानबूझ करके हैशटैग चलाना। और जहां तक सवाल इस तरह के हैं, पाकिस्तान का सवाल, वो अपने ही बनाए हुए पहले सीडीएस का स्टेटमेंट नहीं सुनते। इससे बड़ा दुर्भाग्य क्या हो सकता है? भारतीय जनता पार्टी के जिन जिन शीर्ष नेताओं ने हैशटैग या उनके कार्यकर्ताओं ने हैशटैग चला करके कहा है, उन लोगों को अपने बनाए हुए पहले सीडीएस
दिवंगत जनरल बिपिन रावत।
बिपिन रावत जी ने जो कई बार कहा कि हमारा नंबर वन दुश्मन चीन है, नंबर दो दुश्मन पाकिस्तान है, बड़ा दुश्मन चीन है, छोटा दुश्मन पाकिस्तान है। अगर ये नहीं कहा है, हम तो उन्हीं की बात कहेंगे, सीडीएस से बड़ा कौन है? अगर हम विपक्ष के लोग हैं, अगर हमें किसी से कोई हमसे सवाल पूछेगा तो हमारा जवाब क्या होगा? हम उन्हीं को तो फॉलो करेंगे। तो भारतीय जनता पार्टी से कहो कि जो इतने बड़े अधिकारी फौज के थे, एक हादसे में उनकी जान चली गई, एक घटना में उनकी जान चली गई, क्या उनके स्टेटमेंट पढ़ते थे या फिर उनसे स्टेटमेंट किसने दिलवाया?
जी,
और हमने उस बात को माना कि अगर हमारे देश के सीडीएस ये कह रहे हैं तो स्वाभाविक है हम वो बात कहेंगे, कोई अगर सवाल करेगा तो।
मैं आपसे ये जानना चाहता हूँ कि सपा के राष्ट्रीय अध्यक्ष के तौर पे आप बीजेपी की इस रणनीति के बारे में क्या सोचते हैं? उनके कई बयान हैं मेरे सामने। मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने कहा, आज ही उनका ट्वीट है, आप पर तमंचावाद का इल्ज़ाम लगाया, जिन्ना शब्द को लेकर भी बहुत हैशटैग चले। एक शब्द और इस्तेमाल कर रहे हैं बीजेपी के नेता लगातार काशी कॉरिडोर और सबके संदर्भ में, औरंगजेब। मैं ये जानना चाहता हूँ कि बीजेपी ये जो बार बार आपके आपकी पार्टी के नाम के साथ जिन्ना, औरंगजेब, पाकिस्तान लगाना चाह रही है, आपको क्या लगता है उनकी क्या रणनीति है और वो कैसे ये नैरेटिव बिल्ड कर पा रहे हैं?
हिटलर के ज़माने में केवल एक प्रोपेगेंडा मिनिस्टर होता था, लेकिन अब भारतीय जनता पार्टी का काम करने का तरीका देखेंगे तो पूरी सरकार प्रोपेगेंडा पे चलती है। जो ऊपर तक होता है वही नीचे तक जाता है। आज जो सवाल उठा रहे हैं जिन्ना जिन्ना, वो जाति गिनना कब शुरू करेंगे? सवाल यह कि जातियां कब गिनेंगे आप?
आप कास्ट सेंसस की बात कर रहे हैं?
बिल्कुल।
जी।
और भारतीय जनता पार्टी ये बताए, जब नारा ये देते हैं कि सबका साथ सबका विकास, तो क्या जाति जनगणना करेंगे कि नहीं करेंगे?
जी,
और फिर जो तय हो जाता वही बोलते हैं ये लोग। ये अपराधी या इस तरह के सवाल उठाते हैं। मुख्यमंत्री जी बताएंगे कि पिछली बार चुनाव लड़ने गए थे तो एफिडेविट में कितने धाराएं लगी थी। उप मुख्यमंत्री बताएंगे कि एफिडेविट जो चुनाव आयोग को उन्होंने शामिल किया है उसमें कितनी धाराएं थीं। अगर मुख्यमंत्री उप मुख्यमंत्री पे जितने मुकदमे हैं इतने तो आईपीसी में सेक्शन नहीं है, और फिर कितने गंभीर मुकदमे हैं। तो इसलिए इन्हें अपना जवाब देना चाहिए कि हाँ हमने अपने मुकदमे वापस लिए। पूरे देश में बताइए किसी मुख्यमंत्री ने अपने मुकदमे वापस लिए हों, इकलौते मुख्यमंत्री जिन्होंने मुकदमे वापस लिए।
आप मुकदमों की बात कर रहे हैं तो भाजपा कहती है नाम लेके कि आपने कैराना से नाहिद हसन को टिकट दिया जो जेल में है, गैंगस्टर एक्ट समेत तमाम धाराएं हैं। फिर आपके वो मेरठ के कैंडिडेट्स का, रफ़ीक अंसारी समेत कई लोगों का नाम गिनवाते हैं, मुखिया गुर्जर का, ऐसे कई एक सूची उन्होंने है जिसको लेकर लगातार वो ट्वीट वगैरह करते हैं। आपको लगता है कि सपा को एक ये, मुझे 2012 का आपका कैंपेन याद आ रहा है जिसमें आपने इस चीज़ को बड़ा ज़ोर दे के कहा था कि आप प्रदेश अध्यक्ष थे, आपकी साइकिल यात्रा निकली, कि जो पुरानी इमेज है अब उससे आप आगे देखिए। आपको लगता है कि एक इमेज को लेके, परसेप्शन को लेके एक सपा को एक कॉन्शियस फाइट करनी पड़ती है? एक तो ये जो आ, जिसको मैं बहुत ही फ्लैट लहजे में कहूँ तो अपोजिशन आपको प्रो मुस्लिम साबित करना चाहता है, और दूसरा लॉ एंड ऑर्डर को लेके लगातार आपकी एक खास तरह की इमेज बनाई जाती है, कई उदाहरण दे के और कई बातें कह के।
देखिए इमेज, मैंने आपसे कहा कि हिटलर के ज़माने में प्रोपेगेंडा का एक मिनिस्टर था
जी। जी, गोएबल्स।
और आज पूरी की पूरी सरकार प्रोपेगेंडा पे चल रही है। हमने, आपने, सबने इनके विज्ञापन देखे।
जी।
जब इन्हें विकास दिखाना था तो कलकत्ता का फ्लाईओवर दिखाया, उसी विज्ञापन में अमेरिका के कारखाने दिखाए गए। अभी जब जेवर का एयरपोर्ट का शिलान्यास होना था, चीन के एयरपोर्ट की तस्वीर दिखाई। तो इनके हर विज्ञापन झूठे हैं। ये बताएं इनके मुख्यमंत्री जो थे उन पे एफिडेविट में कितनी धाराएं थीं, उप मुख्यमंत्री पे कितने थे, और पिछला आंकड़ा ये कहता है कि उत्तर प्रदेश की विधानसभा में सबसे ज़्यादा आपराधिक मुकदमे वाले अगर कहीं किसी पार्टी के विधायक थे तो भारतीय जनता पार्टी के थे। और फिर मुझे ये बताएं ये कि जो कानून व्यवस्था है, सबसे ज़्यादा स्ट्रक्चरल चेंजेस अगर कोई लाया पुलिस विभाग में तो समाजवादी सरकार लाई।
एडीआर की रिपोर्ट है।
जो डायल हंड्रेड, अब डायल हंड्रेड वन वन टू है, इस कॉन्सेप्ट को लाने का काम समाजवादी लोगों ने किया।
जी।
मैंने यहाँ के वरिष्ठ अधिकारी जो जानकार थे चीज़ों के और टेक्नोलॉजी को समझते हैं आज के समय के हिसाब से, उनको मैंने न्यूयॉर्क भेजा, उनके साथ एक प्रोफेसर वेंकट को भेजा जो इस व्यवस्था को पूरा लाने की कोशिश कर रहे थे।
जी।
न्यूयॉर्क की पुलिस कैसे काम करती है, उसका रिस्पॉन्स सिस्टम क्या है, वहाँ गए ये लोग, उसका ह्यूस्टन का कंट्रोल रूम देखा उन्होंने, उसका सिंगापुर की पुलिस सिस्टम को देखा कि वहाँ का कंट्रोल रूम या पुलिस रिस्पॉन्स सिस्टम कैसा है, उसका यूपी के लिए डिज़ाइन करने का काम किया और डिज़ाइन कर करके यूपी में शुरू किया। और डायल हंड्रेड इस सरकार ने बेहतर नहीं किया, उसको बर्बाद और खस्ता हाल अगर किसी ने किया है तो हमारे मुख्यमंत्री जी ने किया। जिस पुलिस को इतनी अच्छी व्यवस्था दी हो उसका खस्ता हाल कर दिया। तो आज मुझे ये बताएं कि गोरखपुर में एक व्यापारी जाता है, उसको पुलिस पीट पीट के हत्या कर देती है। हम और आप आज बात कर रहे हैं, दो दिन पहले एक और कस्टोडियल डेथ हुई, सोलह साल के नौजवान को मार दिया पुलिस ने पीट पीट करके। आज उत्तर प्रदेश सबसे ज़्यादा कस्टोडियल डेथ में नंबर वन है, सबसे ज़्यादा जान जा रही है। और कैसी कैसी घटनाएं हैं। कोई टिकटॉक बना रहा था, पुलिस उठा ले गई, उसके बाप से बीस हज़ार रुपये मांगे, पिता नहीं दे पाए, पुलिस ने मार मार के मार दी, जान चली गई। ये घटना यूपी में हो रही है। कई पुलिस भागी हुई है, पुलिस को पकड़ नहीं पा रहे हैं पुलिस के लोग।
मणिलाल पाटीदार की बात कर रहे हैं आप?
नहीं नहीं, ये तो आईपीएस है, पुलिस भागी हुई थी।
जी अच्छा,
जौनपुर में कस्टोडियल डेथ में पुलिस फरार थी, बड़ी मुश्किल से पुलिस पकड़ में आई। और फिर महोबा का आईपीएस कहां देश में कहीं उदाहरण होगा कि आईपीएस फरार हो, एक आईपीएस दूसरे आईपीएस पे करप्शन का आरोप लगाए। और क्या करप्शन का आरोप है कि आपने ट्रांसफर पोस्टिंग के लिए पैसा लिया।
आप वैभव कृष्ण की प्रेस कॉन्फ्रेंस की बात कर रहे हैं?
वैभव कृष्ण, मैं नाम आईपीएस को क्यों लूं मैं नाम, जो एक आईपीएस है उन्होंने लिख करके दिया कि जो ट्रांसफर पोस्टिंग है उसमें पैसे की लेन देन हुई, उसकी जांच चल रही है, अभी तक जांच पूरी नहीं हुई।
जी।
दूसरे आईपीएस ने क्या साजिश रची और जांच खत्म करने के लिए उस आईपीएस को रामपुर भेजा गया नहीं गया, भेजा गया।
जी।
एक अधिकारी, जिलाधिकारी जिसका समय खत्म हो रहा था उसे अपने कैडर में जाना था, उसको कहा गया कि तुम्हारा कैडर तब खत्म होगा या बढ़ावा एक्सटेंशन होगा अगर तुम इनको फंसा दोगे तब।
किनको?
तो आजम खान साहब को, इसलिए मैं कहता हूं, इसलिए हाँ, इसलिए मैं कहता हूं कि जो लोग लॉ एंड ऑर्डर की बात कर रहे हैं, अभी प्रधानमंत्री जी होम मिनिस्टर आए थे, पूरे देश के डीजीपी यहाँ बैठे थे, जो पुलिस हेडक्वार्टर देखा उन्होंने, एक एक डीजीपी कह रहा था कि ऐसा सोचा ही नहीं था कि ऐसा भी यूपी के पास पुलिस विभाग के लिए एक जगह काम करने के लिए ऐसा इंफ्रास्ट्रक्चर होगा।
आप आंजनेय कुमार सिंह की बात कर रहे हैं।
आप किसी डीजीपी को फोन मिलाइए, पूछिए उनसे कि किसी स्टेट के पास ऐसा पुलिस हेडक्वार्टर हो तो बता दें हमें, जिस ऐसी पुलिस के लिए रिस्पॉन्स सिस्टम हो बता दें हमें। तो जिस पार्टी ने इतने अच्छे काम किए हों, भारतीय जनता पार्टी विज्ञापन में कितना पैसा खर्च करती है? अभी चुनाव नहीं था, अच्छा हुआ आप लखनऊ नहीं आए, थोड़ा दिन बाद आए, और शायद पहले आए होंगे तो आपने देखा भी होगा, कोई जगह बची नहीं थी जहां पर होर्डिंग, पोस्टर, बैनर ना लगाए, वो भी सरकारी।
एड की भरमार थी। इधर बहुत दिनों से बंद है। क्यों बंद है? क्योंकि अब जेब से खर्च करना पड़ेगा पार्टी को पैसा। सरकार का पैसा था तो हर चौराहे पे इन्होंने बोर्डिंग लगी थी, आज तो खाली दिखी मुझे। ये सरकारी पैसे से झूठा प्रचार कर रहे थे। इसलिए प्रोपेगेंडा, परसेप्शन में अगर कोई आगे है तो भारतीय जनता पार्टी है। और यूपी में कोई सरप्राइज नहीं होने वाला है। यूपी की जनता जान गई है, यूपी की जनता ने मन बना लिया कि समाजवादियों की और उनके साथ गठबंधन की सरकार बनने जा रही है। अगर कहीं असली सरप्राइज होगा तो गुजरात में होगा, क्योंकि गुजरात की जनता ने बनाया है मन कि जो गांधी के हत्यारे हैं उनको सबक सिखाएगी वहाँ की जनता। यहाँ सरप्राइज नहीं है अब, यहाँ तो जनता ने मन बना लिया कि भारतीय जनता पार्टी को हटाएंगे। और आप तो ज़मीनी चैनल हैं, Lallantop तो एक ज़मीनी चैनल है। ये जो पोल दिखाए जा रहे हैं ये पोल कुछ नहीं है, ये सब,
हाँ, ये भी मैं पूछना चाह रहा था कि ईसी को आपके पार्टी के नेताओं ने ये प्रतिवेदन दिया है कि इस तरह के पोल्स बंद किए जाएं।
क्योंकि ये पोल ओपिनियन पोल नहीं है, ये ओपीएम पोल है, गुमराह करते हैं। आप भी ज़मीनी चैनल है मान लीजिए, तो आपको ज़मीन पे तो पता लग रहा होगा कि ज़मीन पे लोग क्या चाहते हैं।
जी, हमने तो सारे पचहत्तर जिले घूम लिए चुनाव के ऐलान से पहले।
और मैंने कई देखे हैं और मैं जानता हूं कि क्या नाराज़गी है युवाओं में, क्या नाराज़गी है, और आपसे बेहतर कौन जानेगा।
अच्छा,
तो क्या आप भी ओपीएम पोल पे यकीन करेंगे?
चुनाव आयोग ने इस पे क्या रिस्पॉन्स दिया है अभी?
चुनाव आयोग ने तो उन्हीं को नहीं हटाया जिनको पहले मैंने शिकायत की कि बीजेपी के कार्यकर्ता बन के काम कर रहे हैं अधिकारी।
हाँ, ये आपने देखिए अच्छा जिक्र किया। मुख्यमंत्री से मैंने ये सवाल पूछा था क्योंकि जब उनका इंटरव्यू हमने किया था तब तक आपकी ये बात सामने आ गई थी कि अखिलेश जी ने इन चार अधिकारियों का नाम लेके चुनाव आयोग को कहा है। तो उनका रिप्लाई था कि अधिकारी अधिकारी होता है, ना भाजपा का ना सपा का, ये उनकी सोच को दिखाता है, ऐसा मुख्यमंत्री ने कहा।
कभी-कभी दूसरे दलों पे बहुत आरोप लगते थे, हमारी सरकार थी, किस तरह के आरोप लग रहे थे, और पूरे देश ने और पूरे उत्तर प्रदेश की जनता ने पंचायत चुनाव देखा।
जी। जी।
इस पंचायत चुनाव में बड़ी संख्या में अधिकारी भारतीय जनता पार्टी के कार्यकर्ता बन गए थे। हम लोग महाभारत में सुनते थे, देख, देखते थे कभी कि किसी महिला के साथ कपड़े फाड़े गए हों, कपड़े छीने गए हों, साड़ी छीन ली गई हो। भारतीय जनता पार्टी के कार्यकर्ताओं ने माताओं बहनों के कपड़े फाड़े, साड़ी छीन ली, और किस लिए? क्योंकि उन्हें चुनाव जीतना था। पूरे उत्तर प्रदेश में पुलिस ने चुनाव लड़ा पंचायत का, जनता ने इन्हें हरा दिया। इसीलिए मैं कह रहा हूं कि मुख्यमंत्री जी पे भरोसा करना जरूरी नहीं है। ये भरोसा खो चुके हैं, ये जाने वाले हैं, इनका खुद पलायन हुआ है।
पहले ये मथुरा सीट मांग रहे थे, अयोध्या सीट मांग रहे थे, प्रयागराज मांग रहे थे।
आपको बीजेपी आपको बीजेपी की बड़ी अंदर खाने जानकारी रहती है।
बताओ बताओ, नहीं नहीं, ये इसलिए जानकारी रहती है क्योंकि आपको मुझसे बेहतर जानकारी होगी। ये तीन जगह से पलायन हुआ इनका, कहाँ भेज दिया घर?
मथुरा, अयोध्या और प्रयागराज भी आप कह रहे हैं।
प्रयागराज। सुनने में आ रहा था कि ये चुनाव लड़ेंगे मथुरा से, सुनने में आ रहा था फैजाबाद से लड़ेंगे। और फैजाबाद पे आप जानकारी करिए, किताबें बांटी गई, मोबाइल बांटे गए, लिफाफे में पैसे बांटे गए, कमरा बुक हुआ। फिर अयोध्या से पलायन क्यों कर दिया गया, गोरखपुर घर क्यों पहुंचा दिया गया मुख्यमंत्री जी को? लोग तो अब अधिकारियों में और सब में ये चर्चा है कि मुख्यमंत्री जी लखनऊ नहीं रहते हैं, अब सबके दिमाग में गोरखपुर रह रहे हैं और अब गोरखपुर में ही रहेंगे वो। तो पलायन किसका हुआ?
इस पर
इस बार जनता इनका राजनीतिक पलायन करेगी।
अच्छा मैं इस पे सीट सिलेक्शन पे फिर से आऊँगा, लेकिन जनता के पास आप जिन मुद्दों को लेके जा रहे हैं उन पर भी बात करेंगे, लेकिन पहले गठबंधन पे बात कर लेते हैं। इसको लेके काफ़ी चर्चा भी हो रही है सोशल मीडिया में भी और ग्राउंड पर भी। आ, बीते दिन मैंने जयंत चौधरी जी से बात की, राष्ट्रीय लोकदल के राष्ट्रीय अध्यक्ष से। उनके साथ आपका गठजोड़, वो बार बार बोले कि नहीं हम 403 सीटों पे लड़ रहे हैं। उन्होंने स्पष्ट कहा, उन्होंने कहा कोई मतभेद नहीं है, अखिलेश जी को मुख्यमंत्री बनाना है, हम 403 पे लड़ रहे हैं। लेकिन इन सब के बीच खबरें भी आई, जैसे माट की सीट है मथुरा की, उनके कैंडिडेट ने ऐलान कर दिया हम लड़ रहे हैं, आपने संजय लाठर को टिकट दे दिया। बिजनौर सदर की सीट आपकी पार्टी से नीरज चौधरी कह रहे हैं, उनकी पार्टी आ, उनकी पार्टी से नीरज चौधरी कह रहे हैं, आपके से रमेश तोमर।
हमारे रमेश तोमर।
तो कई सीटें हैं। सिवाल खास की सीट पर बड़ा विरोध हो रहा है, वो आपकी पार्टी में नेता थे, अब हैंडपंप के सिंबल पे। तो ये सिंबल को लेके या गठजोड़ को लेके, क्योंकि हमने ये 2017 में भी देखा था कुछ सीटों पर कि आप और कांग्रेस अलायंस में थे, लेकिन कई जगह पे फ्रेंडली फाइट हो रही थी, जैसे तुलसीपुर की सीट मुझे ध्यान आ रही है इमीडिएटली। तो ये कैसे फिगर आउट कर रहे हैं आप लोग?
देखिए, जब गठबंधन हुए, काफ़ी सीटों पे विचार हुआ और सीटें तय हो गई।
हम्म।
और इसके बैकग्राउंड में यही है कि जो जीतेगा उसी को टिकट मिलेगी, चाहे हमारा सिंबल हो चाहे आरएलडी में, कोई हम लोगों में डिफरेंसेस नहीं है।
फिर ये ये जो झगड़े हो रहे हैं,
और जो मार्ट का है सेटल हो गया है, वहाँ से Samajwadi party के प्रत्याशी लड़ रहे हैं।
हाँ, संजय लाठर, बिजनौर सदर।
और जहाँ बिजनौर सदर में बातचीत करके अभी नॉमिनेशन अगर दोनों के भी हो जाएंगे तो हम दोनों मिलकर के फैसला ले लेंगे, एक ही लड़ेगा, चाहे हम लड़ें चाहे आरएलडी लड़े, और जो जीतने वाला होगा उसी को लड़ाएंगे।
जी,
तो जहाँ आपको सुनने में आया था फर्स्ट फेज़ का सेटल हो गया, मथुरा का सेटल हो गया, बिजनौर क्योंकि अभी नॉमिनेशन हो रहे हैं, स्वाभाविक है गठबंधन हुआ है तो दावा कर रहे हैं, दोनों ने अपनी अपनी तैयारी की होगी। अगर हमारे पार्टी से जो प्रत्याशी बनना चाहते हैं उन्होंने तैयारी की, उन्होंने भी तैयारी की होगी उनके आरएलडी में, तो हम दोनों लोग आपस में बातचीत करके तय कर लेंगे, कहीं कोई आपको डिफरेंस नहीं दिखाई देगा।
अखिलेश जी, मैं ये जानना चाहता हूँ कि राष्ट्रीय अध्यक्ष के तौर पे आपकी इस एक फैक्टर पे क्या चिंता है जिसको हम लोग बोलते हैं पॉलिटिकल साइंस की लैंग्वेज में वोटों की ट्रांसफरेबिलिटी। बहुजन समाज पार्टी के लिए पॉलिटिकल कमेंटेटर्स कहते हैं कि उनके पास ये क्षमता थी कि वो, अगर बहुत ही भदेस लहजे में कहूँ कि जाटो वोट को दे इंश्योर्ड कि वो ट्रांसफ़र हो जाए, ये लंबे समय तक ये बात कही गई। आपका जो आपके पिछले दो अनुभव रहे हैं गठबंधन को लेकर, 2017 में कांग्रेस के साथ, 2019 में बसपा के साथ, वो किस तरह के अनुभव थे? क्योंकि I am sure उन अनुभवों ने आपको इस बार के गठबंधन के लिए तैयार किया होगा। आपको लगता है कि ये बूथ लेवल पे अलायंस उतना?
पिछले कई गठबंधन मैंने किए और पार्टी के कार्यकर्ता नेताओं ने पूरी जिम्मेदारी से, ईमानदारी से समर्थन किया, गठबंधन के साथ खड़े दिखाई दिए। जो पहला 2017 में कांग्रेस के साथ अलायंस हुआ था, Samajwadi party का एक एक कार्यकर्ता नेता ने जिम्मेदारी से गठबंधन का समर्थन किया और मतदान किया। वो रिजल्ट है, परिणाम है, और हम बूथ पे देख सकते हैं कि किस तरीके से वोट ट्रांसफ़र हुआ है। बहुजन समाज पार्टी के साथ भी अगर गठबंधन हुआ, सीटों का तालमेल बना, Samajwadi party ने बहुत ईमानदारी से और बहुत सारे बहुजन समाज पार्टी के कार्यकर्ता नेताओं ने ईमानदारी से एक दूसरे को वोट दिया और ट्रांसफ़र किया। वो परिस्थितियां थीं कि जो परिणाम हम चाहते थे वो नहीं मिला। Samajwadi party का एक एक कार्यकर्ता, एक एक नेता कम से कम इतना जिम्मेदार है कि पार्टी के फैसले के साथ खड़े होते हैं। और दो चुनाव आप देख लीजिए, पूरा का पूरा वोट ट्रांसफ़र करा के दिखाए, क्योंकि आज हम कुछ भी कहें, हम बूथ पे देख सकते हैं ट्रांसफ़र कैसे हुआ है। अब जो अलायंस मैंने किया है, मुझे पूरा भरोसा है कि इस अलायंस में भी एक दूसरे का समर्थन होगा, एक दूसरे के कार्यकर्ता एक दूसरे का साथ देंगे।
कांग्रेस को लेकर इस तरह की बहुत अटकलबाजियां चल रही थी कि कांग्रेस के खेमे की तरफ से भी और सपा के खेमे की तरफ से भी लास्ट तक वेट एंड वॉच की पॉलिसी अपनाई गई, लेकिन बातचीत का दरवाज़ा खुला रहा ताकि गठबंधन की गुंजाइश बन सके। Were you in talk with Congress people?
नहीं, मैं कांग्रेस से अनुभव नहीं अच्छा रहा, इसलिए कांग्रेस के साथ अलायंस पहले दिन से ही Samajwadi party ने मना कर दिया कि हम कांग्रेस के साथ नहीं जा सकते।
क्या खराब अनुभव रहा आपका 2017 में?
जो परिणाम सोचे थे वो परिणाम नहीं आए, क्योंकि कांग्रेस के पास वो वोट नहीं है जो ट्रांसफ़र करा सके।
ओके। आपकी इधर हाल फिलहाल में राहुल गांधी जी से या प्रियंका गांधी जी से कोई बात, मुलाकात, चर्चा
मेरी इधर किसी भी कांग्रेस के बड़े नेता से बात नहीं हुई है।
नहीं हुई है? क्योंकि आज जब मैं आपका इंटरव्यू कर रहा हूं तो कांग्रेस के एक और नेता हैं आरपीएन सिंह, उनके भाजपा में जाने की खबर चल रही है और एक खबर और चल रही है, अभी कांग्रेस में नेता हैं और कई लोग कह रहे हैं कि शायद वो सपाई हो जाएं, राज बब्बर, सत्य है?
आ, कौन किसके साथ जा रहा है मुझे नहीं पता, मैं केवल अभी अपनी नहीं नहीं राष्ट्रीय अध्यक्ष हूँ, नहीं राष्ट्रीय अध्यक्ष हूँ, लेकिन किसी पार्टी का कोई नेता किस पार्टी में जा रहा है मैं कैसे बता सकता हूँ?
आप राष्ट्रीय अध्यक्ष हैं, राज बब्बर आना चाह रहे हैं सपा में?
अच्छा बी नहीं, राज बब्बर जी इस पार्टी में पहले भी रहे हैं और अगर कोई फैसला होगा तो हम लोग छिपा नहीं पाएंगे, और कोई किसी दल में जा रहा होगा तो कोई रोक नहीं सकता किसी को।
राज बब्बर ने आपसे संपर्क किया है? जी। जी। नहीं, ये कई लोगों ने कहा कि अखिलेश जी ने तमाम पुराने साथियों को न्योता भेजा है, कांग्रेस में राज बब्बर, भाजपा में रीता बहुगुणा जोशी, जो लोग कभी ना कभी सपा से जुड़े रहे।
नहीं नहीं, ये तो अनुमान लगाने की बात है और अब एक वाइल्ड गेस लोग कर रहे हैं कि हाँ ये हो संभव है। बीजेपी क्यों क्यों घबराहट है बीजेपी? बीजेपी को अपना विकास बताना चाहिए कि आखिरकार यूपी में क्या विकास किया उन्होंने, वो क्यों गिनती कर रहे हैं कौन कहाँ जा रहा है।
अच्छा, नहीं, मैं तो ये लोगों के अनुमान बता रहा था। गठबंधन पे मेरा एक और सवाल है। मैंने आपकी गठबंधन के कमोबेश सभी पार्टियों के राष्ट्रीय अध्यक्षों से बात की, केशव देव मौर्य जी से, राजभर जी से, संजय चौहान जी से, जयंत चौधरी जी से। लोगों ने कहा कि अखिलेश जी ने पहले अलग-अलग सामाजिक वर्ग के प्रतिनिधित्व वाले इन पार्टियों से गठजोड़ कर लिया, फिर एक मोमेंटम बिल्ड करने के लिए जो बीजेपी या दूसरे दलों से नेता है उनसे भी कर लिया, और एक इंटरनल फ्रिक्शन शुरू हो गया। जैसे उन्होंने उदाहरण दिया कि बदायूं में आपके छोटे भाई धर्मेंद्र यादव सांसद रहे, 2019 में संघमित्रा मौर्य से हारे, स्वामी प्रसाद मौर्य की बेटी। केशव देव मौर्य के बेटे भी वहीं बिलसी से चुनाव लड़ रहे हैं, तो मौर्याओं का नेता कौन? ऐसे ही मधुबन की सीट है, दारा सिंह चौहान यहाँ पर आ गए हैं आपके साथ, संजय चौहान की पार्टी ऑलरेडी तैयारी कर रही थी, आप रामअचल राजभर जी को ले आए, ओम प्रकाश राजभर जी पहले से ही हैं। तो लोगों ने कहा कि ये अब अखिलेश के लिए एक नई राजनीतिक चुनौती है कि उनके बीच कैसे वो संतुलन स्थापित करें,
ये काम और सबको संतुष्ट करना, सबको साथ लाना, Samajwadi party ने कोशिश करके साफ सबको जोड़ लिया है और आप आगे देखेंगे कि सब संतुष्ट आपको दिखाई देंगे।
क्योंकि कल आपने लिस्ट जारी की, उसमें ऊंचा हार की सीट से आपने मनोज पांडे को टिकट दिया, वहां से स्वामी प्रसाद जी के बेटे टिकट मांग रहे थे, कहा गया कि भाजपा में भी इसीलिए खड़की थी उनकी।
जितनी भी सीटें या जितने भी गठबंधन दलों के साथ मैंने गठबंधन किया है, सीटों की बातचीत और गठबंधन तभी पूरा हुआ है।
एक हमको सांख्यिकी के विशेषज्ञ मिले, उन्होंने एक बड़ी मौजूद टिप्पणी की अखिलेश जी, और मैं जिस ज़िले से आता हूँ उरई जालौन से, उसने इस प्रयोग की सफलता भी देखी थी उन्नीस सौ तिरानवे में। उन्नीस सौ तिरानवे में Samajwadi party और बसपा ने मिलकर चुनाव लड़ा था और चारों सीटें जीती थी।
उन्होंने कहा कि अगर ये जो 2019 वाला सपा बसपा का गठबंधन है ये 2022 तक कायम रहता तो लोकसभा के मुकाबले विधानसभा का वोटिंग पैटर्न अलग होता है, चीज़ें कुछ और होती। आप 2018 में बाई इलेक्शन के पहले जाते हैं बहुजन समाज पार्टी के अध्यक्ष मायावती जी के पास, वो तस्वीरें भी आती हैं जिसमें आपकी पत्नी और कन्नौज की पूर्व सांसद डिम्पल जी उनके पाँव छूती हैं, सम्मान देती हैं। लेकिन 2019 के बाद से बयान आते हैं और बात नहीं होती है। आपको इस बात का अफसोस है कि वो चल सकता था, ज़्यादा बेहतर होता?
मेरी कोशिश थी कि दोनों दल मिलकर के आगे राजनीतिक सफ़र तय करें, और कोशिश इसलिए भी थी कि कभी इतिहास में डॉक्टर भीमराव अंबेडकर जी और डॉक्टर राम मनोहर लोहिया जी दोनों मिलकर के काम करना चाहते थे।
जी। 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 जी।
और एक बार नेताजी ने भी मान्यवर काशीराम जी से समझौता किया था और सपा बसपा को लेकर के बड़े फैसले हुए थे।
जी। जी।
फिर मैंने भी कोशिश की, तो ये कोशिश हमारी ख़त्म नहीं हुई है।
जी। What went wrong?
कोशिश हो सकता है कि कुछ रहा हो, पॉलिटिकल पार्टी है वो चला रही काफ़ी दिन से, उन्होंने लंबा सोचा होगी क्या है परिणाम के बाद आगे क्या प्रोग्रेस होगी, पॉलिटिकल प्रोग्रेस होगी, उन्होंने अपने दल के बारे में सोचा होगा। लेकिन Samajwadi party का लक्ष्य ये था कि बाबा साहब भीमराव अंबेडकर जी के सिद्धांत और मान्यवर काशीराम ने जो लड़ाई लड़ी उसको आगे बढ़ाया जाए। और आज मैं कहता हूँ, जिस समय समाजवादी और अंबेडकरवादी साथ आ जाएंगे तो भारतीय जनता पार्टी का उत्तर प्रदेश से सफाया हो जाएगा।
जी।
और आप देखेंगे ये होने जा रहा है, इसलिए होने जा रहा है कि लोकतंत्र को खतरा है, बाबा साहब ने जो संविधान दिया उसको खतरा है। आज जिस तरीके से प्राइवेटाइजेशन हो रहा है, हर चीज़ बेची जा रही है। ये भारतीय जनता पार्टी वही जिसने कहा कि हाँ हवाई चप्पल पहनने वाला हवाई जहाज में बैठेगा, लेकिन सब एयरपोर्ट बेच दिए जा रहे हैं। जो आपकी सरकारी एयरलाइंस थी वो भी बिक गई, तमाम कारखाने जो उद्योग थे वो बेचे जा रहे हैं। अगर सब प्राइवेट हो जाएगा, सब आउटसोर्स हो जाएगा, तो हो सकता है भारतीय जनता पार्टी एक दिन सरकार को भी आउटसोर्स कर दे।
Akhilesh जी, आपको लगता है कि एयर इंडिया को टाटा को देने का फैसला गलत है?
किसी भी चीज़ का प्राइवेटाइजेशन होना गलत है, ये नहीं होना चाहिए। मैं दूसरी बात जानना चाहता हूं कि बाबा साहब भीमराव अंबेडकर जी ने हमें अधिकार और सम्मान दिया, क्या प्राइवेटाइजेशन होने के बाद वो अधिकार सुरक्षित रहेंगे?
आपको लगता है आरक्षण की चौहद्दी सिमट जाएगी?
क्यों नहीं?
आपको लगता है प्राइवेट सेक्टर में रिजर्वेशन होना चाहिए?
इसीलिए तो, इसीलिए, इसीलिए भारतीय जनता पार्टी कभी जातियों की नहीं गिनती करना चाहती। भारतीय जनता पार्टी क्यों नहीं गिनना, गिनना चाहती जातियां? जब भारतीय जनता पार्टी कहती है सबका साथ सबका विकास, तो सबका साथ सबका विकास कैसे होगा?
जी।
आप आबादी में तो पता हो ना कि कौन कितना आबादी में है।
अखिलेश जी, आप कह रहे हैं कि लोहियावादी और अंबेडकरवादी साथ आए, लेकिन मैं मायावती जी के पिछले कई बयान देख रहा हूं तो वो लगातार Samajwadi party पर हमलावर हैं और इस चीज़ से भी बहुत नाराज़ हैं कि उनकी पार्टी के विधायकों की एक बड़ी संख्या सपा के बैनर तले आ गई।
बहुजन समाज पार्टी और उत्तर प्रदेश में कई दल चुनाव इसलिए लड़ रहे हैं कि Samajwadi party सत्ता में ना आ जाए। उन्हें भारतीय जनता पार्टी से नहीं है नाराज़गी, उन्हें ये नाराज़गी है कि Samajwadi party सत्ता में ना आ जाए। लेकिन उत्तर प्रदेश की जनता ने मन बना लिया है कि उत्तर प्रदेश में एक बार फिर समाजवादियों की सरकार बनेगी।
अभी थोड़ी देर पहले मैं अपने एक सवाल के संदर्भ में आपकी पत्नी और Samajwadi party की नेता डिम्पल जी का जिक्र कर रहा था। कई लोगों ने कहा कि अखिलेश भैया से, जाहिर सी बात है जो ऐसा लिख रहे थे वो आपके समर्थक होंगे तो स्नेह में ये संबोधन दे रहे थे, अखिलेश भैया से पूछिएगा कि वो तो करहल से पर्चा भर रहे हैं, डिम्पल जी कहाँ से पर्चा भरेंगी?
आ, कोशिश करेंगे कि ज़्यादा लोग परिवार के चुनाव न लड़ें।
ये कई लोगों ने रेखांकित भी किया कि अखिलेश जी की ये एक चिंता भी है, कंसर्न भी है। आपके परिवार के चार लोगों के नाम लिखे हैं जो राजनीति में सक्रिय हैं। अपर्णा बिष्ट यादव, वो जब गई तो किसी ने बड़ी दिलचस्प टिप्पणी की ट्विटर पे कि ये एक इकलौता ऐसा ट्रांसफ़र है जिससे सपा भी खुश है, भाजपा भी खुश है। अपर्णा क्या आपके पास टिकट मांगने के लिए आई थी लखनऊ कैंट की सीट से?
आ, मैंने नेताजी से और पार्टी में तय किया था कि बहुत कम लोग परिवार के इस बार चुनाव लड़ेंगे।
तो जो पिछली बार वो लड़ी थी तो वो कट हो गया टिकट।
नहीं, स्वाभाविक है कि जब परिवार के लोग नहीं लड़ रहे हैं तो टिकट नहीं मिलना था।
पर परिवार के स्तर पर तो ये आप सब लोगों के लिए बड़ा मुश्किल रहा होगा, क्योंकि हम लोगों ने देखा जब शिवपाल जी 2018 में अलग हुए, मीडिया में खबरें चलती थीं, परिवार की अपनी निजता है, अपने पॉलिटिकल कंपल्शंस हैं, और आपने तो एक लंबी लड़ाई भी लड़ी है इस चीज़ को लेके। एक लोगों ने कहा कि और कुछ हुआ हो ना हुआ हो, now Akhilesh Yadav has firm hold on his party and cadre, अब उसको लेके कोई दो राय नहीं। आपको लगता है कि इससे आपके राजनीतिक संघर्ष में कुछ ज़्यादा मुश्किलें आई कि परिवार में ही इस तरह की चीज़ें थीं, जैसे संध्या यादव आपकी बहन है, धर्मेंद्र जी की छोटी बहन, वो भाजपा में चली गई, अब अपर्णा चली गई, शिवपाल जी के विरोध की लगातार खबरें आई, फाइनली आपने उन्हें सपा का सिंबल दिया, हरिओम यादव हैं सिरसागंज से, उनकी खबरें आई।
अच्छा कि आपने सवाल उठा लिया। भारतीय जनता पार्टी कम से कम हमारे परिवारवाद को ख़त्म कर रही है। जो हमारे परिवार के सदस्य हैं उनको अपने पार्टी में शामिल कर रहे हैं। अब भारतीय जनता पार्टी के पास क्या जवाब है? जो लोग Samajwadi party पर आरोप लगाते थे कि अपने परिवार के लोगों को बढ़ा रहे हैं, मैं भारतीय जनता पार्टी से जानना चाहता हूं कि हमारे परिवार के सदस्यों को लेकर के आप क्यों बढ़ाना चाहते हैं?
जी।
क्या आपकी पार्टी के पास नेता, कार्यकर्ता, कैडर नहीं बचा?
ये तो चिंता का विषय है कि उन्हें अगर कोई चाहिए प्रत्याशी, कोई नेता चाहिए, तो वो भी Samajwadi party के लिए तरफ देख रहे हैं। और जहाँ तक सवाल मेरा है, Samajwadi party का है, उत्तर प्रदेश कैसे आगे बढ़े, और उत्तर प्रदेश में समाजवादी लोगों ने एग्जाम्पलरी काम किए हैं। वो ऐसे काम किए हैं जो भारतीय जनता पार्टी आज तक शिलान्यास उद्घाटन करती रही। समाजवादियों ने अगर वो पूर्वांचल के लिए डिज़ाइन न किया होता एक्सप्रेसवे, अलाइनमेंट न बनाया होता उस तरह का, उस तरह के डिसीजंस न लिए होते जिसमें हवाई जहाज उतर जाए, तो क्या प्रधानमंत्री जी हरकुलस एयरक्राफ्ट लेकर के उतर पाते?
जी, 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 जी,
ये समाजवादियों की सोच है कि कम से कम world class infrastructure Uttar Pradesh में दें। कल ही मैं एक इंटरव्यू कर रहा था एक चैनल के लिए, मैं उनको जानबूझ करके कैंसर इंस्टीट्यूट लेके गया और इसलिए लेकर के गया कि ये कैंसर इंस्टीट्यूट मैं बनाना चाहता था, नेताजी ने शिलान्यास किया था।
जी, जी,
उत्तर प्रदेश के लोग और बिहार के लोग, नेपाल के लोगों को कहीं भागना ना पड़े, लखनऊ में आकर के उन्हें अच्छा इलाज मिल जाए, कैंसर का इलाज मिल जाए, सस्ता इलाज मिल जाए, क्योंकि कैंसर इधर बीमारी ज़्यादा फैल रही है।
जी, जी,
लेकिन भारतीय जनता पार्टी ने इंस्टीट्यूट को नहीं बनने दिया। मैं ये जानना चाहता हूँ, भारतीय जनता पार्टी क्या विकास पे बात करेगी कि नहीं करेगी?
अखिलेश जी, आपने पूर्वांचल एक्सप्रेसवे का जिक्र किया, चूँकि आप पहले भी ये बात बोलते रहे हैं, तो मुख्यमंत्री से बातचीत में हमने ये सवाल पूछा, उन्होंने दो टिप्पणियां की। एक, उन्होंने कहा कि एक्सप्रेसवे क्यों, कल को तो अखिलेश जी ये भी क्लेम कर दें कि उत्तर प्रदेश ही उन्होंने बनाया, और फिर पूर्वांचल एक्सप्रेसवे पे उन्होंने स्पेसिफिकली कहा कि बिडिंग गड़बड़ थी और सिर्फ 20% ज़मीन का अधिग्रहण हुआ था, इसलिए उनका ये दावा, यानी Akhilesh Yadav का या Samajwadi party का ये दावा कि पूर्वांचल एक्सप्रेसवे उन्होंने बनाया, वो गलत है। उन्होंने ज़मीन का अधिग्रहण किया और तब जाके 2018 के आखिरी में वो शिलान्यास करवा पाए, ऐसा उन्होंने कहा।
आ, क्योंकि मुझे नहीं लगता कि अब आप उनसे दोबारा सवाल पूछ पाएंगे।
नहीं, कोशिश तो रहेगी कि आपसे भी और उनसे भी चुनाव के दौरान एक बार फिर से बात हो।
हाँ, तो मैं ये बताना चाहता हूँ कि समाजवादी सरकार थी और उस समय पूरा का पूरा अलाइनमेंट बनाया गया था, 341 किलोमीटर्स, उसको ज़मीन लेने का काम शुरू हुआ था।
जी, जी, जी,
ज़मीन आम सहमति किसानों की बन गई थी और 70% से ज़्यादा किसानों की आम सहमति हो गई थी। बजट से 40 से 50% ज़मीन ले ली गई थी। और जो गाइडलाइंस कहती हैं, जो गाइडलाइंस बनी हैं कि टेंडर आप तभी कर सकते हैं जब 50% से ज़्यादा ज़मीन आपने एक्वायर कर ली हो।
जी, जी,
तो समाजवादी सरकार में 50% से ज़्यादा ज़मीन एक्वायर हो गई थी, इसका टेंडर किया गया था।
जी,
जो टेक्निकल स्पेसिफिकेशंस थे, जो आगरा लखनऊ का एक्सप्रेसवे उससे बेहतर बनाने का काम था कि जो पूर्वांचल के लिए एक्सप्रेसवे बने तो उसकी राइडिंग क्वालिटी बेहतर हो। और जो इंडियन रोड कांग्रेस है उसमें जो मानक हैं, उनके जो मापदंड हैं, उनको अपनाने का काम किया था।
जी,
तो इसमें मीडियन था चौदह मीटर का हमारे बाबा मुख्यमंत्री जी ने, क्योंकि वो कुछ जानते तो है नहीं, अधिकारी जो बताते हैं वो कहते हैं, तो चौदह मीटर का मीडियन ख़त्म कर दिया। मैं उनसे जानना चाहता हूँ कि अगर हमने किसी भी से भी कंप्रोमाइज़ किया या जिन कंपनियों को टेंडर दिया वो शायद अच्छी नहीं थी, जिनको आपने हटाया, भगवान श्री राम का मंदिर बना रही है वो कंपनी, उसको दो पैकेज दिए थे मैंने। देश की सबसे बड़ी प्रतिमा लगी है सरदार पटेल जी की, जिस कंपनी ने बनाया उसको मैंने दिया था टेंडर। आखिरकार आप भगवान श्री राम का मंदिर बना रहे हैं उनको, लेकिन आप एक्सप्रेस भी नहीं बनाने देना चाहते हो।
आप कह रहे हैं वो टेंडर दें तो कंपनी ठीक है, आप दें तो गड़बड़ है।
ना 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 ना, मैं दूसरी बात कहना चाहता हूँ।
जी।
मैं बात ये कहना चाहता हूँ कि मुख्यमंत्री जी कह रहे हैं कि किसी खराब कंपनियों को मैंने शायद टेंडर दिया था, जो कुछ भी कहा उन्होंने।
उन्होंने कहा कि तैयारी पूरी, जमीन पूरी अधिग्रहित नहीं थी।
हाँ, तो कभी भी, कभी भी कोई टेंडर तब तक नहीं कर सकता है जब तक 50% ज़मीन न ली गई हो।
जी। जी।
Samajwadi party का अलाइनमेंट था, लैंड एक्विजिशन किया, विजन हमारा था पूर्वांचल को जोड़ने के लिए, आजमगढ़, गाजीपुर, हमारे बलिया को जोड़ने के लिए, क्योंकि पूर्वांचल की गरीबी कैसे दूर हो।
जी।
मैं हर जगह कहता था if you can double the speed you will triple the economy. तो इसीलिए इधर के लिए एक्सप्रेस भी बनाया, इसके किनारे मंडी बननी थी, शहर जुड़ने थे और कारखाने उद्योग ट्रेनिंग के लिए इंस्टीट्यूट आनी थी, लेकिन वो सब कुछ नहीं हुआ। 341 किलोमीटर जितना मैंने लिया था उससे एक इंच ज़मीन आगे नहीं ली सरकार ने। यही सड़क बक्सर जानी थी या आगे जुड़ जाती गाजीपुर हाजीपुर एक्सप्रेस फोर लेन या सिक्स लेन से, एनएचआई की सड़क थी। उससे पहले मैंने इसलिए छोड़ा क्योंकि एनएचआई से एनओसी ना लेना पड़े। और ये ओरिजिनली डिज़ाइन जो सड़क थी उसका जो डिवाइडर था वो चौदह मीटर का था। कॉस्ट कम करने के लिए, जनता को धोखा देने के लिए इन्होंने डिवाइडर ख़त्म कर दिया, इन्होंने राइडिंग क्वालिटी ख़राब कर दी। मुख्यमंत्री जी जानते ही नहीं है राइडिंग क्वालिटी कितनी ख़राब हो गई। हमारी सड़क पे आज भी चलते तो उसमें कहीं पानी नहीं हिलेगा, लेकिन आज अगर इस पूर्वांचल एक्सप्रेसवे में चलेंगे, अगर 100 120 के ऊपर चले जाएंगे तो हो सकता है आपका पेट दर्द हो जाए, कमर टूट जाए। तो इसका जिम्मेदार कौन है? कंपनियां क्यों खराब तय की? देश की अच्छी कंपनियों को ये एक्सप्रेसवे बनाना था। भगवान श्री राम का मंदिर जो कंपनी बना रही है वही कंपनी इसकी सड़क बना रही थी। मेरा सवाल यह है बीजेपी से और खासकर मुख्यमंत्री जी से कि उस कंपनी को टेंडर से क्यों हटाया गया?
जी।
क्योंकि इन्हें अपने ठेकेदारों को संतुष्ट और खुश करना था, इसलिए बड़ी कंपनियां थीं, राइडिंग क्वालिटी अच्छी होती, क्वालिटी अच्छी होती, इसलिए उन्होंने हटा दिया।
अखिलेश जी, जब आपके कार्यकाल की बात होती है और उसके बारे में भारतीय जनता पार्टी के नेताओं से, क्योंकि पक्ष और प्रतिपक्ष दोनों की बात होनी चाहिए, तो एक तो ये आपके, चूँकि आपने ये बात कही भी थी तो हमने पूछा भी उनसे कि सपा कह रही है कि आप उनके प्रोजेक्ट्स का फीता काट रहे हैं, तब उस पर ये रिस्पॉन्स आया।
उसी क्रम में गोमती रिवर फ्रंट आपका फेवरेट प्रोजेक्ट और जयप्रकाश नारायण जी के नाम पे जो वो कन्वेंशन सेंटर बना, उन्होंने कहा कि जो तय शुरुआती लागत थी उससे कई गुना लागत बढ़ गई, उसमें भ्रष्टाचार हुआ। तो सवाल ये पूछा गया कि जब भ्रष्टाचार हुआ तो आपने कार्रवाई, तो उन्होंने अधिकारियों के नाम गिना दिए, रूप सिंह समेत तमाम की कार्रवाई चल रही है, सीबीआई की जांच चल रही है। इस पे आपका क्या कहना है?
जो रिवर फ्रंट बना, ये देश का सबसे बड़ा अच्छा और एग्जाम्पलरी रिवर फ्रंट होता।
जी।
रिवर फ्रंट जो बना है गोमती के किनारे, इसलिए बना है कि हम ये चाहते थे कि शहर में साफ सुथरी नदी बहे और ये एग्जाम्पल बने दूसरे शहरों में अगर नदी साफ करनी हो तो।
जी।
नदी साफ तो हुई नहीं, क्योंकि अगर ये 900 मीटर जोड़ देते तो ये रिवर फ्रंट पूरा बन जाता। और मैं दावे के साथ कहता हूँ कि दुनिया के जो बड़े-बड़े रिवर फ्रंट बने हैं, जिस समय ये काम पूरा हो जाता तो दुनिया के अच्छे रिवर फ्रंटों में भी इसका नाम होता। जहाँ तक मुख्यमंत्री जी का सवाल है, इनको ये तकलीफ है कि मैंने साबरमती से सुंदर और अच्छा रिवर फ्रंट कैसे बना दिया। साबरमती का रिवर फ्रंट इसके सामने टिकता नहीं है। ये गोमती का रिवर फ्रंट है, समाजवादी सरकार का बनाया हुआ, इसलिए उन्होंने जांच की और जानबूझ करके जांच कराई। और किनको फंसा रहे हैं आप? 5 लाख जिसने ठेका लिया हो, 10 लाख जिसने किया हो, 15 लाख किया हो। अरे आप पता करिए, फर्जी एक चाय की दुकान चल रही है एक्सप्रेसवे पर, आगरा लखनऊ में, एंट्री पर एग्जिट पर, जितने का तो ठेका नहीं पाए होंगे, वो फर्जी अधिकारी मिलकर के मुख्यमंत्री जी के वो कमीशन खा रहे हैं चाय की दुकान पर।
कौन है ये अधिकारी? इस बार लोगों ने कहा कि इस बार ब्यूरोक्रेसी में कुछ लोग हैं जो निशाने पे हैं अखिलेश जी के।
अधिकारी आप ही जांच करिए। मैं ये आपसे कहूंगा, मैं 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 कह रहा हूं कि Lallantop एक जमीनी चैनल है
जी।
और युवाओं में भी लोकप्रिय है, तो ये जाए और आपके साथ ही पूछें कि जहां एंट्री और एग्जिट है, ये जो चाय की दुकानें बनी हैं, कौन अधिकारी हैं जिन्होंने चाय बनाई है।
वो आगरा की रिंग रोड पार करते ही जो शुरू होती हैं दुकानें।
और जहां तक, हाँ, दो चाय की दुकान वहां है, दो चाय की दुकान यहाँ है, आप इलीगल चाय की दुकान चला रहे हैं, कौन चलवा रहा है इन चाय की दुकानों पर, कौन मुनाफा कमा रहा है इसमें से? खैर, जहां तक सवाल रिवर फ्रंट का है, इस रिवर फ्रंट के किनारे क्वालिटी ट्री प्लांटेशन हुई है। मुझे याद है कि लोग इस बात की चर्चा करते थे कि आप चेरी ब्लॉसम देखना है तो इस देश में जाइए, इस शहर में जाइए। इस रिवर फ्रंट के अलोंग जो पेड़ लगे हैं, आपको हर सीज़न में ब्लूमिंग दिखती, कोई ना कोई पेड़ फ्लावरिंग कर रहा होता। वो थे झूले थे बच्चों के लिए। यहाँ फाउंटेन था, देश में दुनिया में जहाँ जहाँ फाउंटेन बने उनसे अच्छा फाउंटेन यहाँ बनना था। और अगर पुरानी तस्वीरें किसी के पास हो तो देखिए कि अच्छे अच्छे फाउंटेन, चाहे दुबई का हो, वो भी फेल हो जाता है गोमती के किनारे। मुख्यमंत्री जी को कोई अच्छी चीज़ पसंद नहीं है।
कोई अच्छा काम पसंद नहीं है। जो अच्छा काम था वो बर्बाद किया इन्होंने, और बर्बाद जिन्होंने किया उनकी भी सीबीआई जांच हो कि आखिरकार गवर्नमेंट का मनी है ना, जनता का पैसा है। हमने कुछ बनाया, आप जांच कर रहे हैं, आप दोषी उनको सजा दीजिए। साढ़े चार साल क्या करते रहे आप? आप ईडी से डराते हो, सीबीआई से डराते हो, आप जांच करिए उसकी। लेकिन याद रखना, आपके उप मुख्यमंत्री जी ने एक पत्र लिखा है कि मुख्यमंत्री जी आपको पता ही नहीं है कोई चीज़ बेच दी गई है, उसकी जांच होनी चाहिए। क्या मुख्यमंत्री जी ने वो जांच कराई?
आप केशव मौर्य की चिट्ठी की बात कर रहे हैं,
हाँ, डिप्टी सीएम केशव प्रसाद मौर्य जी ने एक चिट्ठी लिखी थी, एलडीए में जो कोई चीज़ बेची गई थी उसको लेकर के शिकायत की थी, उसकी जांच क्यों नहीं हो रही है? आखिर उसकी जांच कब होगी? मुख्यमंत्री जी बताएं, सबसे ज़्यादा मुआवजा उठाया उत्तर प्रदेश में, न जाने कितने मुख्यमंत्री रहे होंगे, किसी ने मुआवजा नहीं लिया होगा। सबसे ज़्यादा मुआवजा अगर किसी ने लिया तो आपके बाबा मुख्यमंत्री जी ने लिया मुआवजा, जमीन का मुआवजा लिया।
मुआवजा लिया,
आप पता करवाइए, जानकारी करिए, बिल्कुल आप पता करिए।
गोरक्षपीठ की जमीन थी।
तो रिवर फ्रंट की जहां तक बात है, समाजवादियों ने उत्तर प्रदेश के और खासकर लखनऊ के लोगों को और नदी साफ करने का कोई आज का कार्यक्रम नहीं है।
जी।
न जाने कब शुरू हुआ था phase one Ganga action plan, उसमें यही था कि कोई भी नाला नदी में ना जुड़े, और वो समाजवादियों ने करके दिखाया लखनऊ में।
जी,
केवल इन्हें अच्छे काम पसंद नहीं है, बुराई पसंद है।
तो उन्होंने कहा कुछ नाले अभी भी गिर रहे हैं, आप समय से काम पूरा नहीं।
मैं तो कहता 900 मीटर का जोड़ देते और काम पूरा हो जाता तो देश की पहली नदी होती जो शहर के अंदर साफ बहती।
अखिलेश जी, भारतीय जनता पार्टी जब आप पर इल्ज़ाम लगाती है तो एक इल्ज़ाम और है, वो बहुत रिपीट करती है और उसी से फिर मेरे आगे के सवाल की पूर्व पीठिका तैयार होती है। वो ये कहते हैं, जैसे उनसे पूछा गया सरकारी भर्तियों को लेके, तो उन्होंने कहा जहाँ भी गड़बड़ हुई हमने जांच करवाई, मुकदमे करवाए। और फिर एक बात पर जोर देकर कहते हैं मुख्यमंत्री भी और भाजपा के प्रदेश अध्यक्ष भी कि हमने कम से कम किसी खास जाति वर्ग को फ़ायदा पहुंचाने के लिए तो भर्तियां नहीं की। फिर वो उनके समर्थक हवाला देते हैं कि अनिल यादव मेरे ख्याल से यूपीपीसीएस के चेयरमैन थे, उस समय हाईकोर्ट में डीवाई चंद्रचूड़ जज हुआ करते थे, उस समय की उनकी टिप्पणियों का हवाला देते हैं, उस समय की जो जांच पड़ताल हुई, कार्रवाइयाँ हुई, उन सबको लेकर बात करते हैं। और ये सवाल मैं इसलिए भी पूछ रहा हूँ क्योंकि नौजवानों ने जो आपसे सवाल पूछे हैं उसमें सरकारी भर्तियों को लेके वो आपसे भी बहुत सारे आश्वासन चाहते हैं अगर आप सत्ता में आए, तो हम उस सवाल पर भी आएंगे। मैं आपसे ये जानना चाहता हूँ कि जैसे एक लॉ एंड ऑर्डर वाली बात हुई, एक प्रो मुस्लिम का जो नैरेटिव है जिसमें आपने हिटलर का जिक्र किया, जब मैं Akhilesh Yadav की क्लोज कोटरी को देखता हूँ तो उसमें संजय लाठर हैं, आनंद भदौरिया हैं, अभिषेक मिश्रा हैं, सुनील साजन हैं, ऐसे कई लोग हैं। तो हर जाति वर्ग के लोग हैं। जब मैं आपकी ट्रेनिंग देखता हूँ तो आपकी धौलपुर की ट्रेनिंग है या मैसूर की ट्रेनिंग है, उस समय के जब मैं वाक़े पढ़ता हूँ तो वो एक अलग Akhilesh Yadav की आइडेंटिटी दिखती है। एक आइडेंटिटी है जो प्रदेश की पॉलिटिक्स के कंटेक्स्ट में बनाई जाती है, जिसमें आपके सर नेम पे अतिरिक्त जोर दिया जाता है ब्रांडिंग के लिहाज से। How do you look at it?
देखिए, ये मुश्किल कोई भी पिछड़ा नेता अगर राजनीति करेगा उसको इन तमाम चीज़ों का सामना करना पड़ेगा।
जी।
और मैं इसी बात को एक बार और मैं जोड़ता हूँ बात।
जी।
मुझे अच्छी तरह याद है कि जिस समय नेताजी ने और अमर सिंह अंकल ने उस समय के पूर्व के राष्ट्रपति क्लिंटन को निमंत्रण दिया था कि वो लखनऊ में आएँ और एक कार्यक्रम में शामिल होने आएँ।
जी। जी।
उस समय जो विपक्ष की पार्टियां थीं उन्होंने नेताजी के खिलाफ तमाम वो पत्र लिखे कि ये अपराधी हैं, इनका डाकुओं से रिश्ता रहा है, इस तरह का पत्र लिख करके और ये कहा कि यहाँ पर अमेरिका के प्रेसिडेंट को नहीं आना चाहिए।
जी। ओके।
लेकिन मुझे खुशी है इस बात की कि प्रेसिडेंट जो थे वो आए और कार्यक्रम में शामिल हुए।
जी।
आप चौधरी चरण सिंह जी का इतिहास उठा करके देख लीजिए,
जी।
उनकी किताबों में देख लीजिए, जो भी पिछड़ा होगा उन्हें इस आरोप का सामना करना पड़ेगा।
जी। जी।
मेरे पास, मेरे ऊपर कोई मुकदमा नहीं है, मेरे आसपास कोई अपराधी नहीं रहता, मैं किसी माफिया से संपर्क नहीं रखता।
जी।
लेकिन हमारे बाबा मुख्यमंत्री या भारतीय जनता पार्टी क्या आरोप लगाती है कि Samajwadi party में माफिया लोग हैं, अपराधियों को बढ़ाते हैं। अभी कुछ दिन पहले एक माफिया क्रिकेट खेल रहे थे जौनपुर में,
धनंजय सिंह की बात कर रहे हैं आप?
बिल्कुल बात कर रहा हूं मैं उनकी, कैसे क्रिकेट खेल रहे थे जिन पे पच्चीस हजार रुपए का इनाम हो, बिना डीएमएस पे क्रिकेट खेल लेंगे वो।
जी।
जेलों में खाना जा रहा है, बड़े बड़े टिफिन में खाना जा रहा है, कैसे जा रहा है खाना बिना टिफिन में? आप ये बताइए, जिस समय संजय चौहान लड़ रहे थे चुनाव चंदौली में, सब माफियाओं की मीटिंग किसने की?
जी।
सब माफियाओं की मीटिंग की गई।
ये बात संजय चौहान ने भी अपने इंटरव्यू में कही थी।
सब माफियाओं की मीटिंग किसने कराई? क्या भारतीय जनता पार्टी के नेता नहीं शामिल थे उसमें? और यही नहीं, आप पता करिए, पता करिए आप, मुख्यमंत्री किसी कारण जेल जा सकते हैं इंस्पेक्शन के लिए, किसी कारण और चीज।
किन माफियाओं की मीटिंग थी, कौन शामिल था? जी।
उत्तर प्रदेश के पहले मुख्यमंत्री होंगे किसी जेल में घंटा नहीं, एक घंटा नहीं, दो घंटा नहीं, तीन तीन घंटे रहे हैं।
किस जेल में?
आप जानकारी करिए, ये मैं आरोप लगा रहा हूं।
दर्शक जानना चाहेंगे ना, आप इतने प्रामाणिकता के साथ अपनी बात कह रहे हैं।
नहीं, मैं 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 देखिए, मैं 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 Lallantop को बड़ा अच्छा समझता हूं चैनल। मुझे उम्मीद है कि जो मैं बात कह रहा हूं उसकी जानकारी जरूर अपने दर्शकों को दिखाएंगे।
चलिए, मैं कैमरा बंद होने के बाद आपसे पूछ लूंगा ताकि पता हो जांच किस दिशा में करनी है।
तो तो इसलिए इसलिए हाँ इसलिए इसलिए मैं कहना चाहता हूं कि आज क्यों आरोप लगाते हैं?
जी।
क्योंकि मैंने एक्सप्रेस भी दी, लैपटॉप दी। मैं 18 लाख से ज़्यादा लैपटॉप बांटा हूं। दुनिया की one of the best company से लैपटॉप बांटे मैंने।
एससीएल यहाँ पर ले आया हूँ ट्रेनिंग इंस्टीट्यूट, जिसमें साढ़े पाँच हज़ार प्रोफेशनल्स काम कर रहे हैं। और दुख की बात मैं बताता हूँ आपको, मैं दुख की किससे हमें लड़ना है, द परसेप्शन से कैसे लड़ना है।
जी।
मैं एक दिन ऐसे ही मैं और राजेंद्र चौधरी जी चाय पीने चले गए एससीएल के सामने।
जी। अच्छा।
मैंने देखा वहाँ टाई लगा करके, और हाँ, मैं जब सरकार हमारी चली गई, उसके सेकंड जब बजट सरकार ने पास किया उसके बाद मैं गया और एससीएल इंस्टीट्यूशन जो है उसके सामने एक चाय की दुकान थी।
ये 2017 के बाद की बात है? अच्छा। जी।
अचानक मैं और वो पहुंच गए और वहाँ जो बच्चे जो प्रोफेशनल्स खड़े थे चाय पीने लगा। मैंने पूछा कि ये एससीएल किसने बनाया है? सोचिए, टाई लगा के एक इंसान, दो लाख से कम उसका वेतन नहीं होगा, वो कहता कि आपने नहीं बनाया, ये बीजेपी ने बनवाया है। मैंने कहा कमाल हो गया आपको। मैंने उसी समय चाय वाले से पूछा कि बताओ ये किसने एससीएल बनाया है? बोले एससीएल आपने बनवाया है। तो सोचिए, एक टाई लगाए, दो लाख का जिसको वेतन मिल रहा हो, इससे ज़्यादा ही मिल रहा होगा पैकेज में, वो कह रहा है बीजेपी ने बनवाया एससीएल, लेकिन एक चाय वाला कह रहा है कि नहीं आपने बनाया।
जी। जी।
तो हमें कितनी बड़ी लड़ाई लड़नी है। और फिर ये बाबा मुख्यमंत्री साढ़े चार पाँच साल में उत्तर प्रदेश को कहाँ ले गए हैं?
जी।
जितने अच्छे काम थे सब बर्बाद कर दिए इन्होंने। इसलिए जानबूझ करके समाजवादियों पे ये आरोप लगाते हैं, ये परसेप्शन क्रिएट करते हैं। हमें तो बड़े पुलिस के अधिकारी बोलते हैं कि किसी घटना के बारे में जब जानकारी जो एसओ दे देता है वही डीजीपी बोलता है। जो जानकारी एसओ दे देगा, आप एसपी सिटी से पूछ लीजिए, एसपी से पूछ लीजिए, डीआईजी से पूछ लेंगे, आप आप एडीजी से पूछेंगे, डीजीपी से पूछेंगे, उस घटना को वैसे ही बताएंगे। लेकिन बीजेपी भी कमाल की है, यहाँ झूठ ऊपर से चलता है और नीचे तक चलाते हैं। इसलिए झूठ बोलने वाली अगर कोई पार्टी है वो भारतीय जनता पार्टी है। और इसीलिए आपने देखा होगा कि इनके लोग दौड़ाए जा रहे हैं, भगाए जा रहे हैं, इनके लोग कूटे जा रहे हैं। सर्वे में तो जीत रहे हैं लेकिन जनता इन्हें कूट रही है। ये कैसे सर्वे है? इसलिए इनका जाना तय है। ये झूठ बोल करके सत्ता में आए हैं, लोगों को सपना दिखाया इन्होंने कि किसानों की आय दोगुनी होगी, नौजवानों को नौकरी मिलेगी। मैं अपने नौजवानों को कह सकता हूँ
जी।
कि कहीं भी आप किसी तरह का भेदभाव नहीं देखेंगे और जो कानूनी है, जो नियम है, उनका पालन होगा और किसी जाति धर्म के साथ भेदभाव नहीं होगा समाजवादी सरकार में। और जहाँ तक नौकरियों का सवाल है, भारतीय जनता पार्टी ने एक बहुत रूमर उड़ाया था कि इतने एसडीएम भर्ती हो गए। मुझे कोई बताए कि कैसे कोई सरकार एसडीएम इतने बना सकती है?
जी।
क्या आरक्षण का सब कुछ खत्म कर देंगे हम, नियमों को खत्म कर देंगे?
उन्होंने ये उन्होंने ये इल्ज़ाम लगाया कि 140 अधिकतम होता है, उसके ऊपर बोर्ड अध्यक्ष की टिप्पणी, तो एक खास जाति वर्ग के लोगों को इंटरव्यू में ज़्यादा नंबर दिए गए, ऐसा।
नहीं, अगर इंटरव्यू में उस समय नंबर ज़्यादा दिए गए तो आज इंटरव्यू में कितने नंबर दिए जा रहे हैं? आप दोनों को रेफर, मुझे उम्मीद है कि अगर उस समय ऐसा हुआ है और इस समय क्या हो रहा है, दोनों को आप एकदम कंपेयर करेंगे। आपको कंपेयर करना चाहिए इन चीज़ों का।
और मुझे याद है, नहीं नहीं मैं होमवर्क इसलिए बढ़ा रहा हूँ क्योंकि नौजवानों के भविष्य का सवाल है।
आप मेरा होमवर्क बढ़ाते जा रहे हैं। जी। बिल्कुल।
आप बताइए, पेपर आउट हो रहा है, परीक्षाएं रद्द हो रही हैं, मैं नौजवानों को भरोसा दिला सकता हूँ कि परीक्षाएं रद्द नहीं होंगी और समय से होंगी।
जी।
जितने भी खाली पद हैं सरकार के वो सभी भरे जाएंगे। और हाल ही में जितने भी सरकारी पद हैं, और मुझे याद है जिस समय मैंने, हालांकि मेरिट भर्ती में लोगों के इश्यूज हैं, कुछ चाहते मेरिट भर्ती हो, कुछ चाहते मेरिट भर्ती नहीं हो।
हाँ, उसको लेके बड़े स्पेसिफिक। जी। हाँ, ये सवाल भी आया कि मार्कशीट और फिजिकल के बेस पे देंगे या टेस्ट करवाएंगे, कैसे करवाएंगे अगर सरकार में आए?
नहीं, ये मेरे, मैं कहूँगा नौजवानों से, क्योंकि मुझे भर्ती जल्दी करनी थी और जल्दी जल्दी भर्ती करनी थी जिससे मुझ पे उंगली ना उठे, क्योंकि भारतीय जनता पार्टी ये आरोप लगाती थी, जो आरोप आपके माध्यम से मेरे पर लग रहा है कि भर्ती में भेदभाव कर रहे हैं, जो बीजेपी कहती है।
जी। जी।
तो जब पुलिस भर्ती की मैंने मेरिट में की और मैंने कहा कि दसवां बारहवां की मार्कशीट और आप दौड़ के फिजिकल टेस्ट करिए और आप भर्ती हो जाइए। और ये इसलिए किया कि जब शिक्षा विभाग में टीचरों की भर्ती ऐसे होती थी मेरिट पर, तो पुलिस की भर्ती क्यों नहीं हो सकती? और उस भर्ती में अगर एक भी उंगली उठी हो तो बता दे, भारतीय जनता पार्टी का एक नेता बता दे हमें कि उसमें कहीं भेदभाव हुआ।
जी।
मुझे खुशी इस बात की कि बागपत के मुजफ्फरनगर के वो गांव हैं जहां 200 200 250 250 नौजवान एक गांव के भर्ती हुए हैं, एक गांव के। और मैं आपको दूंगा और मुझे मैं, मैं आपसे भी चाहूँगा कि जिस गांव में समाजवादी सरकार में 200 से ज़्यादा नौजवानों को भर्ती मिली हो पुलिस में, उस गांव में ज़रूर आप जाएं।
चलिए एक सूची और, एक सवाल इसी क्रम में और पूछा गया, ये आपकी फैमिली लेगेसी से जुड़ा आखिरी सवाल है, फिर मैं आपके पार्टी के और नेताओं पे और मुद्दों पे आऊँगा। आपकी पोल प्रोमिसेस का भी एक कार्ड है मेरे पास। ये सवाल जनता ने भी पूछा कई जगह। उन्होंने कहा कि अखिलेश जी कह रहे हैं कि मैं परिवारवाद का इल्ज़ाम लगता है, मैं नहीं चाहता हूँ कि परिवार के ज़्यादा लोग चुनाव लड़ें। फिर आपने ये जो विपक्षी यादववाद का इल्ज़ाम लगाते हैं उस पर भी अपनी पूरी बात रखी। उन्होंने पूछा कि रथ पर आपके बच्चे दिखते हैं, टीना और अर्जुन, भविष्य में क्या सपा की अगुवाई कोई सपा का कार्यकर्ता करेगा या Akhilesh Yadav का ही परिवार करेगा? ये सवाल पूछा गया।
देखिए, मुझे नहीं पता कल क्या होगा, आ, मेरे बच्चे क्या करेंगे, क्या बनेंगे, कहाँ पढ़ करके जाएंगे, मुझे नहीं पता।
जी। Do they have interest in politics? कुछ बात होती है?
फिलहाल तो उनका इंटरेस्ट नहीं है, लेकिन क्योंकि नहीं
तो बस पे आते हैं तो उनकी क्या रिएक्शन रहती है, पापा इतनी भीड़ देखी क्या?
नहीं नहीं, देखिए स्वाभाविक है। जैसे मैं अपने बचपन का बता दूं कि जब नेताजी क्रांति रथ चला रहे थे तो हमें भी अच्छा लगता था उस समय के गाने सुनना।
जी। आप गए थे कभी साथ में उस समय?
मैं मैं नेता के साथ नहीं गया मैं, लेकिन पीछे पीछे या आगे पीछे कभी ना कभी देखता था।
अच्छा।
क्योंकि स्वाभाविक है, अगर आपके परिवार में आ, कोई पॉलिटिकल उसमें है।
क्या आप नवासी वाले क्रांति रथ का जिक्र कर रहे हैं?
हाँ, मैंने 89 की बात करी, मैं ट्वेल्थ पास करके आया था और उससे आसपास वो जनता दल और सब तरह के जो पोस्टर बैनर और गाने वो सब।
हाँ, विधानसभा चुनाव के बाद। जी। हाँ जी, हाँ जी, सब वो मर्जर हुए थे फिर बना था। हाँ।
तो स्वाभाविक है कि घर में आप रहते हैं तो आपकी पॉलिटिकल बातें होंगी।
और क्योंकि आपसे मिलने वाले लोग भी ज़्यादातर, या आप फ़ोन पे बात करना या आपके फ़ोन की सूची देखना, वो वही लोग होंगे जो आपसे जुड़े लोग हैं, स्वाभाविक है। तो जब फैमिली में पॉलिटिक्स तो क्वाइट ऑब्वियस है इंटरेस्ट उनको होगा। लेकिन मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि मेरे परिवार से कोई आएगा, उनका अपना कैरियर है, ये समय बदल गया है।
टीना और अर्जुन तय करेंगे।
नहीं नहीं, टीना अर्जुन और बड़ी बेटी अदिति है, वो खुद तय करेंगे कि उन्हें कहाँ जाना है।
जी, आदित्य भी। हाँ
मुझे नहीं पता था कि मेरी बेटी टॉप भी कर सकती है।
जी।
आ, मैं खुद सरप्राइज था कि ऐसे कैसे इतने नंबर आ सकते हैं। वो अपने आप टॉप की, अपने आप एडमिशन लिया उसने।
आपके पास कभी समय रहता है, जैसे ये मैं कई नेताओं से पूछता हूँ अलग अलग राजनीतिक दलों के, the balance between family life and political life, क्योंकि ये बहुत कंज्यूम करती है। कभी ऐसा हुआ कि आप गार्जियन मीटिंग में गए हों या फीडबैक मिला हो, इसमें अच्छी इसमें बुरी, how do you balance that?
नहीं नहीं, शुरू में तो मैं गया हूँ, एक दो बच्चों के प्रोग्राम देखे जब बहुत छोटे बच्चे थे उस समय तो गया, लेकिन उसके बाद मुझे टाइम नहीं मिला, समय नहीं मिलता।
जी।
लेकिन मैं कोशिश करता हूँ कि बच्चों के साथ समय गुजारूँ, क्योंकि कम से कम बच्चों से सीखने को मिलता है कि आज के समय पे क्या चीज़ें चल रही हैं। हाँ, जहाँ तक उनके पॉलिटिकल या उनके अपने करियर की बात है, वो फ्री हैं, वो सोच सकते हैं वो कहाँ जाना है। लेकिन मैं किसी पे दबाव नहीं बनाना कि आपको पॉलिटिक्स में ही आना है। कल क्या होगा ये मुझे भी नहीं पता कि कल क्या होगा।
आप पे कोई दबाव था पॉलिटिक्स में आने का?
मेरे पे, मुझ पे कोई दबाव नहीं था। हाँ, लेकिन जनेश्वर मिश्र जी ने जब दिया आशीर्वाद या उन्होंने कहा,
आप नैनीताल में छुट्टी मना रहे थे, शिमला में थे, बाहर थे?
आ, मैं बाहर था, बाहर था मैं, लेकिन जब मुझे अध्यक्ष उन्होंने बना, बनाया या उनके कहने से नेताजी ने बनाया, एक बड़ी कहानी है उसके पीछे, लेकिन जनेश्वर मिश्र जी ने मुझे आशीर्वाद दिया।
जी। बता दीजिए मुझे कहानियाँ, मुझे और मेरे दर्शकों को बहुत पसंद है कहानियाँ। क्या कहानी है?
नहीं नहीं, कहानी केवल इतनी है कि अमर सिंह अंकल ने प्रपोज किया कि समय बदल गया है, नए व्यक्ति को पार्टी का प्रदेश अध्यक्ष बनाना चाहिए और अगर अखिलेश को आप बनाते हैं तो बड़ी बात है।
जी।
तो नेताजी ने कहा कि बिना जनेश्वर मिश्र जी के मैं ये फैसला नहीं लूँगा।
ओके।
तो जनेश्वर मिश्र जी से जब मैं मिलने गया तो उन्होंने कहा कि हाँ, और पार्टी को आगे बढ़ाओ और कहीं गलती भी होगी तो मैं हूँ जो बचाऊंगा और आशीर्वाद दूंगा।
और आपकी पत्नी का क्या सोचना था, क्योंकि हम इस तरह की बहुत खबरें सुनते हैं कि राजीव पॉलिटिक्स में जब आ रहे थे तो सोनिया इसके खिलाफ थी, डिम्पल जी का क्या रुख था आपके एक्टिव होने पे?
नहीं, उनका कोई, उनका कोई इसमें वो नहीं है कि जाऊं कि ना जाऊं, उनका कोई इससे नहीं।
अच्छा, वो आपकी चॉइस है।
हम्म, हम्म।
अच्छा, ये तो परिवार की बात हो गई। कुछ लोग हैं जो आपकी पार्टी से लंबे समय तक जुड़े रहे और लोगों ने कहा कि अब अखिलेश जी की ये चिंता है कि जैसे मुलायम सिंह जी के ज़माने में एक रेनबो लीडरशिप दिखती थी, बेनी प्रसाद वर्मा जी थे और ऐसे कई नाम मुझे गिनाए गए, और कहा गया कि अखिलेश जी के समय में अब वो या उनके जो पॉलिटिकल एयर हैं उनके साथ वैसे ताल्लुक नहीं रहे। जैसे बलिया में चंद्रशेखर जी का परिवार है, वो अब भाजपा में चला गया, नीरज शेखर और उनके भाई।
अमर सिंह जी के साथ रिश्ते एकदम ऑसिलेशन होता रहा, कभी अच्छे रहे, कभी वो पार्टी से बाहर रहे। अभी कहा जा रहा है कि बेनी प्रसाद जी के बेटे हैं, आपके सामने एक बड़ी मुश्किल है कि जिस सीट से राकेश दावेदारी कर रहे हैं उसी सीट से आपके पुराने सिपह सालार अरविंद सिंह गोप कर रहे हैं। क्या Akhilesh Yadav को ये समस्या आ रही है कि ओल्ड गार्ड को भी साथ रखना है और नई लीडरशिप भी डेवलप करनी है, तो बैलेंस कैसे एस्टेब्लिश करें?
आ, मैं अभी तक जो भी हमारे सीनियर लीडरशिप है उनको साथ लेकर के चल रहे हैं और जो नए नौजवान आगे बढ़ रहे हैं उनको भी साथ ला रहा हूँ। तो अभी तक मुझे कहीं कोई दिक्कत नहीं हुई है दोनों में बैलेंस करने में। जहाँ तक जो नेताजी के साथ जितने लोग थे आज भी उनके परिवार के लोग हमारे साथ हैं। मान लीजिए ब्रजभूषण तिवारी जी थे, उनके बेटे हैं सिद्धार्थनगर, उनके बेटे आज भी हैं Samajwadi party में, राज्यसभा मेंबर थे वो कुछ समय के लिए, अभी Samajwadi party में साथ हैं।
जी, सिद्धार्थनगर वाले।
आपने बेनी प्रसाद वर्मा जी के बेटे कहा, वो भी आज हमारे साथ हैं। तो अगर देखेंगे आप लीडरशिप, जनेश्वर मिश्र जी थे, उनका भाई परिवार पूरा Samajwadi party के साथ है।
जी,
तो कोई कोशिश की है कि कोई छूट न जाए, सबको साथ लेकर के चले।
कुछ लोग हैं जो साथ आए लेकिन खबरें खूब बनी। इमरान मसूद प्रकरण में हुआ क्या? इमरान मसूद से मैंने क्या हाल है यूपी यात्रा के दौरान अगस्त में भेंट की सहारनपुर में, तो उन्होंने कैमरे पर, तब वो कांग्रेस में थे, लगभग कह दिया कि देखिए यूपी में भाजपा से लड़ना है तो वो सपा के साथ ही लड़ाई होगी, तब वो कांग्रेस में थे। कैमरा बंद होने पर भी चूंकि अब उन्होंने फैसला सुना दिया, उन्होंने कहा कि देखिए मैं तो सपा में जाऊंगा। वो सपा में आए, एक तस्वीर आई, आपकी उस स्टडी की भी बड़ी चर्चा होती है, ट्विटर पे फोटो आती है, आप और जो नेता ज्वाइन कर रहे हैं वो स्टडी में खड़े होते हैं। कई लोग कहते हैं कि अखिलेश जी से ये भी पूछेगा कि ये किताबें कौन सी रखी हैं, कोई ग्रंथावली है, किस चीज़ की किताबें हैं। इमरान वापस गए, उनके वीडियो आए जिसमें वो नाराज़ दिख रहे हैं कि तुम लोग एक नहीं हो, इसलिए ऐसा बना के रख दिया, वैसा कर दिया। फिर आपने कुछ कहा तो वो फिर वापस आ गए। क्या हुआ पूरा इमरान मसूद प्रकरण में,
इमरान मसूद नटशेल में ये है कि वो अब Samajwadi party के साथ हैं और सहारनपुर आसपास जो सहयोग कर सकते हैं वो सहयोग करेंगे।
और उनको फिर आप पॉलिटिकली कैसे एकोमोडेट करेंगे?
जो उनसे बातचीत हुई है, उनके साथियों से जो बातचीत हुई है, उनको सभी को पॉलिटिकल सम्मान देने का काम समाजवादी सरकार में होगा।
टिकट नहीं मिला लेकिन किसी को, उनके साथी को।
टिकट इसलिए नहीं मिला क्योंकि टिकट पहले से तय हो गई थी और लगभग लोग प्रचार में निकल गए थे। तो मैंने कहा कि अगर टिकट काटेंगे इस समय तो संदेश खराब जाएगा, इसलिए कम से कम उनके सभी सहयोगी ने इस बात को माना और कहा कि हाँ, अब हम सबकी मदद करेंगे, भविष्य में हम लोगों के साथ नाइंसाफ़ी ना हो।
देखिए, इमरान मसूद का जिक्र कर रहा हूँ मैं अखिलेश जी, सहारनपुर देहात से आपने आशु मलिक को टिकट दिया है। कहा जा रहा था कि सहारनपुर देहात से हो सकता है इस बार इमरान लड़ें। जब हम लोग आशु मलिक के बारे में रिसर्च कर रहे थे, ये नाम सामने आया, तो एक 2016 या 17 का प्रसंग आया जिसमें कहा गया कि आशु मलिक ने पार्टी में अंदर खाने कुछ बातचीत हुई और वो मीडिया को बता दी और आप इस चीज़ से बड़े खफा हुए थे।
अब पुरानी बात पे मैं जाना नहीं चाहता हूँ, इसलिए नहीं जाना चाहता हूँ कि पुरानी बातों को सोचने से कुछ हासिल नहीं होना है, आगे बढ़ना ही रास्ता है।
आप ये बात कह रहे हैं, लेकिन आजकल जो सोशल मीडिया के टूल हैं जैसे शॉर्ट्स और रील्स, उसमें उस ज़माने के बड़े वीडियो चलते हैं कि मंच पे कौन बोल रहा था, किसने किसको हटाया, क्या हुआ।
वो बात ख़त्म हो गई, जो समय ख़राब था वो चला गया, गुजर गया समय।
आज़म खान का खराब समय लेकिन नहीं गुजर रहा है, जेल में बंद हैं, बेटे कह रहे हैं कि स्वास्थ्य खराब है। आपने उनको टिकट दिया है रामपुर से और उनके बेटे को, जिन पर आरोप सिद्ध हुए और जिस चक्कर में उनकी विधायकी गई थी, उनको फिर से स्वार टांडा से आपने टिकट दिया है। आपको लगता है कि आज़म खान का मैदान में न होना सपा की संभावनाओं पे किस तरह का असर डालेगा?
देखिए, आज़म खान साहब के साथ और उनके परिवार के साथ बहुत अन्याय हुआ है और जिम्मेदार भारतीय जनता पार्टी और कांग्रेस दोनों हैं, दोनों जिम्मेदार हैं।
कांग्रेस भी कैसे?
आप रामपुर के बारे में जानकारी करिए, आज़म खान साहब को और उनके परिवार को इस तरीके से अन्याय करने में दोनों दल साथ हैं।
जी। क्या आपका आक्षेप बेगम नूरबानो के परिवार पे है?
मैं किसी के बारे में नहीं कह रहा हूँ, लेकिन जो वहाँ पर दिखाई देता है और जानबूझ करके भारतीय जनता पार्टी ने अन्याय किया है।
जी।
मैंने आपको पहले भी कहा, पुलिस कप्तान उसी को भेजा गया जिसकी जांच हो रही है कि उसने पैसे लेकर के या दे करके ट्रांसफ़र किया है, कराया कि नहीं कराया। डीएम उसको भेजा गया जो दूसरे कैडर के थे और उन्हें अपना एक्सटेंशन चाहिए था।
अखिलेश जी, आपके भी कार्यकाल में दूसरे काडर के अधिकारी उत्तर प्रदेश में रहे हैं।
दुर्भाग्य ये है कि जो डीएम हैं वो समाजवादी सरकार में ही आए थे।
जी। तो आप ही ने दस्तखत किए होंगे फिर तो।
सब मैं जानता हूँ, मेरे हमारे ही दस्तखत से आए होंगे, लेकिन आईएएस किसी के नहीं होते हैं।
जी। जी। जी।
आईएएस का फुल फॉर्म है इंडिविजुअल आफ्टर सरकार,
इंडिविजुअल?
इंडिविजुअल आफ्टर सरकार। वो सरकार जाने के बाद नहीं दिखाई देंगे, हाँ सरकार आएगी तो दिखाई देंगे।
अच्छा जी। इस बार ब्यूरोक्रेसी में बड़ी चर्चा है कि आप कुछ अधिकारियों से बहुत नाराज हैं।
स्वाभाविक है, नाराज़ होना चाहिए, इसलिए कि उनको भेदभाव नहीं करना चाहिए अधिकारियों को।
अच्छा।
सरकार अगर कोई काम कराती है तो इन इनकी जिम्मेदारी है सरकार को बताना कि आप अन्याय कर रहे हैं, अन्याय करा रहे हैं।
जी। आप कह रहे हैं कि वो लोग निर्दोष हैं, लेकिन जो पिटीशन फाइल हुई है, जो कोर्ट में एडमिट भी हुई हैं, अगर मैं अब्दुल्ला आज़म की बात करूं तो दो पैन कार्ड, दो पासपोर्ट की कॉपी, दो वो।
देखिए, ये बहस कोर्ट की है, कोर्ट में बातचीत, वो अपना पक्ष रख रहे हैं, आ, पक्ष लगातार वो रख रहे हैं, वो बात अपनी बता रहे हैं कि किस तरीके से उन्होंने खुद ही सरेंडर किया पासपोर्ट, खुद ही डेट, जो भी कुछ है वो कानूनी है, वो कानूनी लड़ाई रहे हैं। मुझे उम्मीद है कि न्यायालय उनको न्याय देगा।
एक सवाल अखिलेश जी सोशल मीडिया पे बहुत पूछा जब हमने ये मुनादी की कि हम आपका इंटरव्यू करने वाले हैं, उन्होंने कहा कि अखिलेश जी ओवैसी जी के साथ गठबंधन में इतना हिचक क्यों रहे हैं? राजभर जी से बात हुई, उन्होंने भी कहा कि बात चल रही थी, शिवपाल जी ने भी कहा, क्योंकि वो असदुद्दीन ओवैसी उस समय उस गठबंधन का हिस्सा थे जिसमें शिवपाल यादव जी थे, राजभर जी थे और तमाम पार्टी थे। क्या आपकी असदुद्दीन ओवैसी से कोई बात हुई टिकट वितरण को लेकर?
आ, मेरी और उनके दल से कोई बातचीत नहीं हुई, कभी बात नहीं हुई, और लोकसभा में साथ हैं, मिलते मिलाते हैं, लेकिन कभी गठबंधन की बात नहीं हुई।
कभी भी? अच्छा, कई लोगों ने ये भी कहा कि आपको ऐसा लगता है कि वो यहाँ पे आएंगे तो आपके कोर वोट में डेंट लगाएंगे, इसीलिए जब आप मुख्यमंत्री थे तब भी उनको यहाँ पे जलसों सभाओं की ज़्यादा इजाज़त नहीं दी जाती थी, और इसका काउंटर भी चलता है कि बीजेपी इसीलिए उनको इजाज़त दे देती है, ये भी कहा जाता है।
देखिए, उस, उस पॉलिटिकल उसमें मैं इसलिए नहीं उलझना चाहता हूँ कि उनके उत्तर प्रदेश का चुनाव बड़ा चुनाव है और बीजेपी हर हथकंडा अपनाएगी। जब हम कह रहे हैं जाति गिनना चाहिए तो वो कुछ और कह रहे हैं। मैं उनके बनाए हुए पहले सीडीएस की बात कह रहा हूँ, उस पर भी हम पे आरोप लगा रहे हैं। तो किस बात को भारतीय जनता पार्टी किस तरीके से मोड़ देगी इसका कुछ पता नहीं, इसलिए बहुत सावधान रहना पड़ेगा उत्तर प्रदेश के चुनाव को लेकर के। इसलिए मैं सावधान हूँ। मेरा लक्ष्य है कि भारतीय जनता पार्टी उत्तर प्रदेश से हटे, इसीलिए मैंने शुरुआत की थी। मैं अपनी जेब में अन्न की पोटली लेके चलता हूँ और मैं हर एक को संकल्प दिलाता हूँ कि संकल्प लीजिए और भारतीय जनता पार्टी को हटाइए। अन्य संकल्प, और कहिए तो मैं निकाल के दूं, मैं निकालूं, मैं कहूँ आपको भी संकल्प दिला दूं।
आप फिलहाल तो फिलहाल तो आप अपने बयान निकालिए। हाँ, लोगों ने ये कहा जी नहीं, मैं मान रहा हूँ, मैंने तो कोई शुबहा नहीं किया।
नहीं, मैं रखे हूँ, मैं रखे चलता हूँ। <laughs> नहीं, मैं हर एक से संकल्प दिलाता हूँ, अगर आप चाहें आप भी ले सकते हैं संकल्प।
अच्छा जी, पत्रकारों का एक, एक संकल्प रहे कि पक्ष प्रतिपक्ष सबसे सवाल करें। अखिलेश जी, कई लोगों ने कहा कि जैसे कई बुजुर्ग नेता हैं जिनके जो नेताजी के दौर के नेता हैं और उनका बहुत सहयोग मिल रहा है आपको इस बार। ममता बनर्जी टीएमसी की देश भर में भाजपा के साथ साथ कांग्रेस पर हमलावर हैं, लेकिन यहाँ आपको आशीर्वाद दे रही हैं। कहा जा रहा है कि एक आध हो सकता है प्रेस कॉन्फ्रेंस भी करें और उनकी पार्टी के कैंडिडेट ललितेश पति त्रिपाठी को भी शायद आप एकोमोडेट करें, सत्य है?
नहीं, मैं जहाँ तक बंगाल में हार की बात है, बधाई देता हूँ बंगाल की जनता को। और आदरणीय ममता बनर्जी जी अगर आना चाहेंगी और मैं बुलाऊंगा तो स्वाभाविक है, बिल्कुल बुलाऊंगा मैं।
आप बुलाएंगे?
और क्योंकि इसमें पाबंदियां हैं, अगर प्रेस कॉन्फ्रेंस भी जाएगी तो भी बड़ी बात है।
अच्छा।
तो भारतीय जनता पार्टी को जो जो हराना चाहते हैं, क्योंकि इन्होंने उत्तर प्रदेश ही नहीं देश को गलत दिशा दी है।
जी। हम्म।
मैं इनसे जानना चाहता हूँ, डबल इंजन की सरकार है, आज उत्तर प्रदेश में सबसे ज़्यादा बेरोजगार क्यों है?
जी। जी।
आज उत्तर प्रदेश में इतना भेदभाव क्यों है?
जी।
उत्तर प्रदेश में आज गरीबी में लगातार लोग जीवन यापन कर रहे हैं, जिन्होंने बड़े बड़े सपने दिखाए थे संकल्प पत्र के माध्यम से। और इसीलिए भारतीय जनता पार्टी हमारी सूची की तो चिंता कर रही है, लेकिन अपना घोषणा पत्र नहीं ला पा रहे हैं, क्योंकि उन्हें पता है कि जनता पूछेगी कि पुराना संकल्प पत्र का क्या हुआ, जो संकल्प पत्र इन्होंने जारी किया था, घोषणा पत्र।
हाँ, इसको लेके खूब बातें चल रही हैं। बोले अखिलेश जी कह रहे हैं कि पहले भाजपा लाएगी फिर हम लाएंगे।
नहीं, मैं इसलिए लाऊंगा कि मैं देखना चाहता हूं कि भारतीय जनता पार्टी क्या संकल्प पत्र में कहती है, क्योंकि पुराने संकल्प पत्र को तो पूरा किया नहीं इन्होंने।
अच्छा, आप वेट करेंगे आखिरी तक।
उन्होंने एक बात पूरी नहीं की। पहली जो बात उन्होंने संकल्प पत्र में लिखी वो कहा कि किसानों की आय दोगुनी करेंगे। क्या किसानों की आय दोगुनी हो गई? किसानों को कुचल दिया जीप से? किसानों की अगर किसी ने अपमान किया है और हत्या की है तो वो भारतीय जनता पार्टी के लोग हैं। क्या जवाब है इनके पास?
हमने ममता बनर्जी का जिक्र किया, एक और नेता हैं शरद पवार एनसीपी के, उनके भी एक कैंडिडेट हैं के के शर्मा, जिन्हें आपने अनूपपुर से एडजस्ट किया है। अच्छा, अनूप शहर से, बुलंदशहर के अनूप शहर से। क्या लालू यादव जी की पार्टी की तरफ से भी कुछ ऐसा आया, उनका भी एक आध कैंडिडेट करेंगे?
नहीं, उनका कोई कैंडिडेट नहीं।
क्योंकि 2017 में लालू जी ने प्रचार किया था।
उनका स्वास्थ्य बेहतर नहीं है और स्वास्थ्य इसलिए भी इतना नहीं है कि वो प्रचार कर सकें।
हाँ,
हम तो चाहते थे कि नेताजी भी प्रचार करें, लेकिन नेताजी का भी स्वास्थ्य उतना अच्छा नहीं कि वो भी प्रचार करें। उनकी पार्टी कोई चुनाव नहीं लड़ रही।
नहीं लड़ रही।
हाँ, लेकिन उनकी पार्टी जहाँ है, मैं कहूँगा कि जहाँ उनके समर्थक हैं, सहयोगी हैं, वो हमारा सहयोग करें।
आप तेजस्वी को बुलाएंगे सभाओं के लिए?
देखते हैं सभाएं अगर खुलती हैं, मैं सभी नेताओं को जो आना चाहते हैं उन्हें ज़रूर बुलाऊंगा मैं।
बिहार से लगती सीमाओं पे। अच्छा, तेजस्वी के भाई हैं तेज प्रताप, उनके साथ आपकी रील्स बड़ी वायरल होती हैं। How is he? मुझे कई लोगों ने कहा कि अखिलेश जी से उनको बड़ा प्रेम है, कहीं दर्शन वर्शन करने भी जाते हैं तो वीडियो कॉल ठोक देते हैं आपको, और आप मीटिंग में भी होते हैं तो उठाते हैं, ये सत्य है?
मुझे तो ठीक बात है।
तो तेज प्रताप आपको वीडियो कॉल करते हैं, फिर क्या दर्शन करवाते हैं मंदिरों के?
नहीं, मैं मैं तेज प्रताप को और तेज प्रताप से मेरी लगातार बात होती है और जब कभी समय मिलता है तो मैं बात करता हूँ। हाँ, क्योंकि वो जो इसका आप जिक्र कर रहे हैं, शायद आपको जानकारी जहाँ से भी हासिल हुई है, ये सच है कि एक बार जन्माष्टमी पर उन्होंने सभी अपने मंदिर के दर्शन कराए, तो ये अच्छी बात है, उसमें क्या है। अच्छा, वो वृंदावन जाते हैं तो मिलते हैं, या वृंदावन से आते हैं तब कभी कई बार मुलाकात हुई है।
हाँ
तो ये तो पर्सनल इंडिविजुअल आदमी की लाइकिंग है कि अगर वो धार्मिक है।
जी,
अच्छा, वो जब सैफई आए तो मैंने उन्हें कहा हम लाइन सफारी दिखाते हैं आपको, तो वो हमारी लाइकिंग हो सकती है।
हाँ। फिर लोगों ने ये भी पूछा कि जब इतने बुजुर्ग हैं अखिलेश जी के साथ, तो उन्हीं बुजुर्गों के ज़रिए असदुद्दीन ओवैसी पे ये दबाव बनाया जा सकता था कि जैसे बंगाल में उन्होंने कैंडिडेट्स को वापस लिया वैसे ही यूपी में करें। ओवैसी इसका उलट आर्ग्यूमेंट देते हैं, वो कहते हैं कि सारा दबाव हमारे ऊपर ही क्यों कि हम वोट ना कटने दें, हमारा रिप्रेजेंटेशन नहीं है, हमें हक हुकूक नहीं मिल रहे हैं।
देखिए, इस बहस में इसलिए नहीं उलझना चाहिए क्योंकि उनकी पार्टी ने या उनकी पार्टी की मैं, मैं कोई चर्चा नहीं करना चाहता हूँ। उत्तर प्रदेश की जनता ने समाजवादियों का काम देखा है, Samajwadi party का संगठन है और आज से नहीं लड़ रहे हैं। Samajwadi party न जाने कब से संघर्ष कर रही है। तो Samajwadi party आज इस जगह पहुंच गई कि बीजेपी को हटा देगी और विकल्प के रूप में जनता देख रही समाजवादियों को, और Samajwadi party जनता के साथ खड़ी है। इसीलिए मैंने कहा कि उत्तर प्रदेश में कोई सरप्राइज नहीं होने जा रहा है।
A I M I M A I M I M आपके लिए कोई पॉलिटिकल थ्रेट नहीं है?
वो वो थ्रेट का सवाल नहीं है, वो बीजेपी को नहीं हरा पा रहे हैं।
हम्म।
बीजेपी से कोई मुकाबला कर रहा है तो Samajwadi party है।
ओके। दो तस्वीरें हैं, एक तस्वीर आई, एक तस्वीर नहीं आई, उसका इंतजार होता रहा। चंद्रशेखर, आज़ाद समाज पार्टी कांशीराम के अध्यक्ष, लोग इंतजार करते रहे, खबरें आती रहीं, बात चल रही, बात चल रही, बात बिगड़ गई। फिर अब एक नई थ्योरी भी मार्केट में फ्लोट हुई है, कहा गया कि पीछे से अभी भी अखिलेश सपोर्ट कर रहे हैं और इसीलिए गोरखपुर लड़ने को भेजा है कि बसपा के कोर वोट में जितनी डेंट हो जाए चंद्रशेखर को आगे रख के। क्या है सत्य?
नहीं, इस तरह की राजनीति मैं नहीं करता हूँ कि सामने कुछ और पीछे कुछ और।
जी।
हाँ, चंद्रशेखर आए थे, मेरी मुलाकात हुई और उनसे जो बातचीत हुई उसमें मैंने उन्हें दो सीटें भी दी और उसके बाद एक रामपुर मनिहारन और एक गाज़ियाबाद।
सहारनपुर की ही सीटें दे रहे थे आप? जी। अच्छा।
फिर उनके संगठन से बात हुई और संगठन के लोग शायद संतुष्ट नहीं थे दो सीटों पे, इसलिए उन्होंने फैसला वापस लिया। और ये उनका अपना फैसला है कि वो गोरखपुर में लड़ने जा रहे हैं। इस Samajwadi party का इससे कोई लेना देना नहीं है।
एक तस्वीर थी जो आई पर गठजोड़ नहीं हुआ, आम आदमी पार्टी के नेता और राज्यसभा सांसद संजय सिंह, वहां पे गरारी कहाँ फंस गई, कहाँ अटक गया मामला?
सवाल ये कि हर पॉलिटिकल पार्टी सीटें कुछ ज़्यादा मांगते हैं, सीटें चाहते हैं ज़्यादा उनको मिलें, तो ये कोशिश थी मेरी कि कम सीटों में ज़्यादा से ज़्यादा दल को मैं एडजस्ट कर लूँ, तो वो संभव नहीं था।
वो क्या ज़्यादा सीटें मांग रहे थे? अरविंद केजरीवाल ज़्यादा सीटें मांग रहे थे क्या यूपी में?
नहीं, सीटें नहीं, उतनी सीटें थी शायद मैं ना दे पाता, इसलिए हमारा उनका अलायंस संभव नहीं हुआ। हाँ, अगर वो कम सीटें और कम सीटों पे हमारी बातचीत होती तो शायद संभव था।
अच्छा, बातचीत चल रही थी लेकिन।
और हाँ, बातचीत हुई, बातचीत चली थी।
अच्छा, ये बातचीत के सिलसिले में एक बात ये आई कि क्या Akhilesh Yadav जी और योगी आदित्यनाथ जी की बातचीत कभी हुई है? कभी आप लोग मिले हैं?
नहीं, मैं एक आध बार किसी फंक्शन में मिल गया हूँ, नेताजी के यहाँ मिल लिया हूँ मैं, या उनका जन्मदिन है तो फ़ोन कर लिया, उन हमारा जन्मदिन है तो उन्होंने फ़ोन कर लिया, इसके अलावा नहीं मुलाकात हुई कभी।
अच्छा, बर्थडे विश करते हैं आप और योगी आदित्यनाथ एक दूसरे को?
हाँ बिल्कुल, उनका कई बार फ़ोन आया, मैंने भी कई बार उनको जन्मदिन पर बधाई दी है।
सिर्फ औपचारिक बातें होती हैं?
बिल्कुल।
अच्छा, लोगों ने कहा वो तस्वीर दिखा के कि जब वो नेताजी से मिलने आए थे, आप भी थे, शिवपाल जी भी थे, तब क्या बातचीत हुई?
देखिए, क्योंकि नेताजी पुराने ख्याल के हैं और पुरानी पॉलिटिकल परंपराएं, ट्रेडिशन को फॉलो करते हैं।
हाँ।
आ, मुझे उन्होंने फ़ोन किया नेताजी ने, वहाँ नेताजी घर से फ़ोन आया कि मुख्यमंत्री जी उनके घर आ रहे हैं, उनका हालचाल देखने।
जी। हम्म।
तो नेता ने कहा आपको रहना है, आप आइए। तो स्वाभाविक है, जब नेताजी ने कहा तो मैं घर पहुंचा क्योंकि नेताजी पुराने तरीके के चीज़ों को मानते हैं, उन पॉलिटिकल परंपराओं को, लेकिन आज के ज़माने में शायद नेताजी उन बातों को नहीं समझते होंगे। एक फ़ोटो का, एक फोटोग्राफ का मायने क्या है, एक फ़ोटो किस तरीके से देखी जाएगी। तो कभी कांग्रेस कुछ कहती है, बीजेपी कुछ कहती है।
हाँ, अभी एक पिछले दिनों के एक फंक्शन की फोटो वायरल हुई जिसमें नेताजी भी बैठे हैं और मोहन भागवत जी भी बैठे हैं।
आप देखिए ना, जिस जिस तस्वीर में मोहन भागवत और नेताजी बैठे हैं, वो एक किसी की शादी के कार्यक्रम थी, वो वाइस प्रेसिडेंट उनके परिवार में शादी थी, उस कार्यक्रम में शामिल नेताजी होने गए।
जी। जी।
कांग्रेस पार्टी ने वो तस्वीर सबसे पहले ट्वीट की और उसके बाद बीजेपी ने भी ट्वीट की। हम लोगों ने यही सवाल पूछा कि केवल नेताजी और आरएसएस के चीफ की फ़ोटो क्यों आपने ट्वीट की? उस फंक्शन में और पॉलिटिकल पार्टीज के भी लीडर्स थे, नेताजी नेताजी शरद पवार जी से भी मिले, नेताजी सुप्रिया सुले जी से भी मिले, और लोगों की भी तस्वीर देखी फेसबुक पे या ट्विटर पे आई, तो उन तस्वीरों को क्यों कांग्रेस और बीजेपी ने ट्वीट नहीं की?
बाद में फोटो आई उनकी। जी।
क्योंकि उससे वो पॉलिटिकल मैसेज देना चाहते थे। नेताजी या पुराने लोग इन चीज़ों को नहीं समझते हैं कि आज सोशल मीडिया के प्लेटफॉर्म पे एक ही तस्वीर को किस तरीके से देखा जाएगा। और इसीलिए आप देखते होंगे कि जब मुख्यमंत्री जी घर आए नेताजी का हालचाल लेने, तो देखते हैं वो तस्वीर कई बार आती है। अगली बार हमने तय किया कि अगर कोई भारतीय जनता पार्टी का आए वहाँ, तो नेताजी के नेताजी के यहाँ एक सदस्यता का फॉर्म रखवा दिया है कि जो आए उसको पहले Samajwadi party का सदस्य बना दो।
अच्छा। जी, स्वतंत्र देव सिंह भी मिलने गए थे। हाँ।
और जब से फॉर्म रखवाया है, कोई भारतीय जनता पार्टी का नेता नेता से मिलने नहीं जा रहा।
अच्छा, मतलब मुलायम सिंह जी से मिलना है तो पहले सपा की सदस्यता लो।
स्वाभाविक है, क्योंकि तस्वीर का आप इस्तेमाल करते हैं किसी को पॉलिटिकली डैमेज करने के लिए।
हाँ, स्वतंत्र देव सिंह भी अपने इंटरव्यू में कह रहे थे कि मैंने उनको राधे राधे का अंगवस्त्र पहनाया तो वो पहने रहे, उन्होंने बड़ा सम्मान किया हमारा।
नहीं तो वो तो नेताजी आज से हनुमान जी मान रहे हैं, आज से भगवान, अच्छा हमारे कुल के भगवान है, हम नहीं मानेंगे तो तुम मानोगे क्या? ये क्या बात हुई?
अखिलेश जी, आपकी पार्टी पे जब भाजपा हमलावर होती है, अब चूंकि जिक्र आ ही गया, तो वो इस तरह के गाने, इस तरह के कि राम भक्तों पर गोली चलवाने वाले, इस नैरेटिव को चलाया जाता है अभी चूंकि।
देखिए गाना तो एक ही चल रहा है, जो अभी एक राठौड़ ने गाना गाया है, नेहा सिंह राठौड़, गाना तो वही चल रहा है, बाकी गाने नहीं चल रहे कोई।
हाँ, नेहा सिंह राठौर। अच्छा।
जो मैं देख रहा हूँ सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पे, हालांकि मैंने भी नहीं सुना था।
जी।
उस दिन एक पत्रकार साथी ने कहा कि इसको प्ले करिए सुनिए, तब शायद मैंने पहली बार सुना वो गाना। और मैंने जब दिखवाया अपनी ऑफिस से कहा कि ज़रा पता करो क्या है, तो सबसे ज़्यादा व्यू होने वाला सॉन्ग वो है। इसलिए बीजेपी का गाना नहीं कोई सुन रहा है, वो गाना वही सुन रहे हैं।
लेकिन ये जो राम भक्तों पे गोली चलवाने वाली बात बार-बार कही जा रही चुनाव में, मुलायम सिंह जी मुख्यमंत्री थे जब वहां पे गोली चली थी।
ये भाजपा के लोगों को ये देखिए नेताजी, तो नेताजी के समय अगर गोली चली तो नेताजी पे एफआईआर क्यों दर्ज नहीं हुई? वो संविधान के साथ खड़े थे, बाबा भीमराव अंबेडकर जी के संविधान के साथ खड़े थे। एफआईआर किस पे दर्ज हुई? भारतीय जनता पार्टी वाले बताएं कि एफआईआर किस पे दर्ज हुई?
तो ये भारतीय जनता पार्टी सड़क के विकास पर, नौकरी के सवाल पर, रोजगार के सवाल पर, और पेट्रोल इतना महंगा हो गया, डीजल इतना महंगा, उस पर बात नहीं करेंगे। इन भारतीय जनता पार्टी के लोगों से पूछिए कि डीजल पेट्रोल के मुनाफे से ये मुनाफा जा कहाँ रहा है, और क्वार्टर, एक एक क्वार्टर में 600% मुनाफा हुआ है कंपनियों को।
मैं भाजपा नेताओं से जब ये सवाल पूछता हूँ तो वो कहते हैं कोविड की क्राइसिस थी, उस दौरान जो फ्यूल से सब्सिडी या सरचार्ज में पैसा मिला उसका इस्तेमाल वैक्सीन के लिए किया गया। और फिर वो एक काउंटर सवाल भी दाग देते हैं कि Akhilesh Yadav जी इतने पढ़े लिखे हैं, उन्हें वैक्सीन का विरोध नहीं करना चाहिए था, ये नहीं कहना चाहिए था कि ये भाजपा की वैक्सीन है। आपका इस पे अच्छा, लोग ये भी पूछते हैं कि अखिलेश जी से पूछ लीजिएगा, आपने वैक्सीन लगवाई अभी कि नहीं?
तो मैं भारतीय जनता पार्टी से कहना चाहता हूँ कि ये कहना बंद करें कि फ्री वैक्सीन है, ये जनता के पैसे की ही वैक्सीन है, इसलिए फ्री वैक्सीन ना बोलें भारतीय जनता पार्टी के लोग, पहली बात।
जी जी
दूसरा सवाल ये है कि वैक्सीन लगवाने का मैंने कई बार कहा, उत्तर प्रदेश की जनता को जब सबको वैक्सीन लग जाएगी तो आखिरी आदमी मैं होऊंगा जो वैक्सीन लगवा लूंगा।
अच्छा, लगवा लेंगे वैक्सीन, क्योंकि वो
हाँ, आखिरी आदमी। और फिर मैंने एक और बात कही, दुनिया के जितने देश देख लीजिए आप, अमेरिका, वहाँ के प्रेसिडेंट की फ़ोटो नहीं है वैक्सीन सर्टिफिकेट पर, रशिया के प्रेसिडेंट की पिक्चर नहीं है, यूरोप के किसी प्राइम मिनिस्टर की फ़ोटो नहीं है, यूके के प्राइम मिनिस्टर की किसी फ़ोटो नहीं है, लेकिन भारत में वैक्सीन के सर्टिफिकेट पर प्रधानमंत्री की फ़ोटो क्यों है?
जी।
और जिस दिन फ़ोटो हटा देंगे, आए बीजेपी वाले, मैं वैक्सीन लगवा दूंगा।
अच्छा, आपको फोटो से समस्या है अखिलेश जी?
नहीं, क्यों फोटो लगाएंगे आप?
आप,
ये तो जनता के पैसे का है ना, फ्री वैक्सीन नहीं है ये। इसीलिए मैंने कहा इन बातों को। तो ये कब हटाएंगे तस्वीर? अभी सुनने में आ रहा है जो अब सर्टिफिकेट मिल रहे हैं शायद तस्वीर नहीं है, तो चुनाव के समय कोई वैक्सीन लगवा सकता है तो उसको सर्टिफिकेट वही मिलेगा जिसमें तस्वीर नहीं है।
तो आप जाएंगे फिर चुनाव के समय लगवाने?
लेकिन दूसरा हमारा वही सवाल है कि जब उत्तर प्रदेश के सब लोगों को लग जाएगी वैक्सीन, मैं भी लगवा लूंगा।
अच्छा, कि सबको लग जाए। जी अखिलेश जी, राजनीति एक तरफ, आपकी बार बार पढ़ाई की चर्चा होती है, एनवायरमेंटल साइंस और वो सब आपने, और कई पब्लिक हेल्थ एक्सपर्ट्स जिनका भाजपा सपा की राजनीति से कोई लेना देना नहीं, उन्होंने भी इस पे चिंता जताई थी कि जब देश में वैक्सीन हेजिटेंसी इतनी ज़्यादा है तो इतने इन्फ्लुएंशियल पब्लिक लीडर को ये बात नहीं कहनी चाहिए। आपको लगता है कि इससे जो वैक्सीन हेजिटेंसी है उस पर?
देखिए, नहीं, ये ये वर्ल्ड ओवर बहस है, अमेरिका में है और दुनिया के दूसरे मुल्कों में भी है।
जी।
इनफैक्ट डॉक्टर्स में भी ये बहस है कि वैक्सीन लेनी चाहिए नहीं लेनी चाहिए। दूसरा अभी एक वाक़या हुआ है जहाँ पर ऑस्ट्रेलिया से एक वर्ल्ड के टॉप टेनिस प्लेयर को बाहर जाना पड़ा। तो ये बहस दुनिया में है, तो इसलिए उनका मत वो है, मेरा मत ये है।
डॉक्टर जी। आप तो एंटी वैक्सीन तो नहीं है ना आप?
नहीं नहीं, भारतीय जनता पार्टी ये क्यों प्रचार करती है उनकी वैक्सीन है?
हाँ।
भारतीय जनता पार्टी ये प्रचार क्यों करती है? ये देश की वैक्सीन है।
जी, हम लोग अभी मुख्यमंत्री की चर्चा कर रहे थे, भाजपा के नेता, और आप मुलायम सिंह जी की चर्चा कर रहे थे, नेताजी की। यूपी के अपने दौरे के दौरान हमारी कोशिश ये रहती थी कि हम अलग-अलग पार्टियों के जो बुजुर्ग हैं, पुराने कार्यकर्ता हैं, उनसे ज़रूर मिलें, हमारी समझ बढ़े कि कैसे पॉलिटिक्स होती थी, कैसे काडर बिल्ड होता था। एक नेता मिले जो आपकी पार्टी में कुछ ही समय रहे, लेकिन उन्होंने नेताजी के बड़े किस्से सुनाए। बोले कि हम विरोधी थे, पर उनको पता चलता था दारुल शफा में फलानी जगह रुके तो सुबह सुबह फ़ोन करते हैं, काहे फलाने चाय नहीं पिलाओगे, इस तरह की बातें। जेल में भी मिलने पहुंच जाते थे। तो फिर उन्होंने बताया कि कैसे मुलायम सिंह जी ने पार्टी बनाई। फिर ये बात भी कही गई जो आपने भी कहा कि अब वो दौर नहीं रहा। उनके लिए कहा जाता था कि वो सब जो राजनीतिक अदावत है वो एक जगह मदद करते थे, मदद लेते थे, सब बात। फिर ये कहा गया कि जब मुख्यमंत्री या उनके दल के लोग आपके बारे में बात करते हैं तब व्यक्तिगत आक्षेप होते हैं। आपने घर खाली किया उसको लेके जिस तरह से हुआ, फिर आपने भी कहा प्रेस वालों को बुलाया गया, एक नैरेटिव चलाया गया टोटी के इर्द गिर्द। फिर काउंटर आता है कि अखिलेश जी भी वैसे ही करते हैं, मुख्यमंत्री के लिए कभी बाबा मुख्यमंत्री, कभी चिलमजीवी, ये सब शब्द इस्तेमाल करते हैं। और कुल जमा बात ये हुई कि एक मुख्यमंत्री और एक पूर्व मुख्यमंत्री को एक दूसरे को जैसे संबोधित करना चाहिए वैसे नहीं होता है। उनसे पूछा, वो बोले अखिलेश जी बारह बजे सो के उठते हैं, फिर साइकिल चलाने निकल जाते हैं। आप लगातार उनके बारे में टिप्पणी कर ही रहे हैं, क्या लगता है आपको ये?
नहीं, आखिरकार किया किसने ये सब?
जी।
भारतीय जनता पार्टी इतने नीचे स्तर पे क्यों आई? आखिरकार कौन इनको, कौन है जिम्मेदार इसके लिए? अगर सबसे ज़्यादा पॉलिटिकल शिष्टाचार को ख़त्म किसी ने किया है तो वो भारतीय जनता पार्टी है। आज गाली कौन देता है? भारतीय जनता पार्टी। क्या दुनिया में, दुनिया तो क्या सोचना उस बारे में, आज सबसे ज़्यादा पेड लोग जो गाली देने वाले लोग हैं वो भारतीय जनता पार्टी पे करती है। सोचिए, भारतीय जनता पार्टी उनको पैसा देती है कि विपक्ष के लोगों को गाली दीजिए आप। और जहाँ तक पर्सनल चीज़ों का सवाल है, किसने उठाया मुख्यमंत्री आवास को गंगा जल से किसने धोया?
जी।
आप किसी घर में रह रहे हो, आप हट जाएं, गंगा जल से धोएंगे क्या घर आप? आप बताएं, योगी मुख्यमंत्री जी हैं, कल ये हट जाएंगे यहाँ से और कोई गंगा जल से धुलवाए तो उनको कैसा लगेगा? पूरे देश ने देखा कि आप घर खाली होते ही गंगा जल से धुलवाएंगे, आप पूजा पाठ कराएंगे आप। क्या मतलब था? जब मैं गया वहाँ तो मैंने तो नहीं पूजा पाठ किया, मैंने तो नहीं गंगा जल से नहलाया। हाँ, ये क्या परंपरा थी? और फिर आप प्रेस को सुबह आठ बजे जगाएंगे, मुख्यमंत्री कार्यालय, मुख्यमंत्री के अधिकारी फोन करेंगे, जाइए और ये दिखाइए जा करके। मैंने पूरी इन्वेंट्री चेक कराई, कहीं इन्वेंट्री में कोई गड़बड़ नहीं था, लेकिन उन्हें बदनाम करना था। ये स्क्रिप्टेड काम, मतलब पहले से तय चीज़ें कोई करता है तो भारतीय जनता पार्टी करती है। स्क्रिप्टेड चीज़ें थीं कि हाँ ये दिखाना है, ऐसे बदनाम करना है। और ये देखते जाइए आप, अभी तो चुनाव है, भारतीय जनता पार्टी क्या ना कर दे, भारतीय जनता पार्टी कुछ भी कर सकती है।
एक राजनेता के तौर पे फिर आपको ये भी रहता होगा ना कि मैं इस चीज़ को, विपक्षी की इस वार को कैसे टैकल करूंगा।
तो स्वाभाविक है ना कि भाई मुझे आपने टोटी की बात की, हमने कहा चिलम है, और लोग कहते हैं कि हाँ चिलम तो स्वाभाविक है, बहुत सारे साधु संत चिलम लेते हैं, और ये सच है, कोई गलत बात नहीं है।
जी। हम्म।
हम तो अपने गांव में तमाम बाबाओं को देखते हैं, आप कहीं गाँव बाबा चले, हरिद्वार चले जाइए, पूरा
हम्म। जी।
सब चिलम लेते हैं। वो की खराब बात थोड़ी है चिलम, क्या खराब बात है चिलम? आप बताइए, वहाँ बनारस गए होंगे, घाटों पे देखा होगा आपने, साधु संत चिलम लेते हैं, कोई खराब बात थोड़ी है। हम क्या खराब बात कर रहे हैं? हाँ, गंगा जल से घर धुलाना खराब बात है, चिलम लेना खराब बात नहीं है।
अच्छा, ये आपकी, मैं किसी भी किस्म का कोई नशा नहीं करता हूँ इस तरह का, तो मैं इस पर टिप्पणी नहीं कर पाऊंगा।
नहीं ना, सच बताइए ना आप। नहीं, आपसे नशा नहीं है मैं बोल रहा हूँ, लेकिन क्या आपने नहीं नहीं क्या आपने साधु संतों को नहीं देखा?
जी, मैंने देखा है।
तो स्वाभाविक है, वो बुरी चीज नहीं है, तो आखिरकार क्यों बुरा लग रहा है बीजेपी को?
फिर कोई कमेंट में पूछेगा तो अखिलेश जी अगर पावर में आएंगे तो क्या लीगलाइज कर देंगे? अमेरिका के कई देशों, राज्यों में है।
नहीं, कई स्टेट्स में है वहाँ।
हाँ।
नहीं नहीं, लेकिन देखिए ये बहस लंबी है, इस बहस में मैं नहीं फंस सकता, <laughs> क्योंकि अगर साधु संत नाराज हो जाएं किसी बात को लेकर के, तो अपने जो साधु संतों के बीच की परंपराएं ऐसी हैं कि हाँ ऐसा है तो है, तो इसमें मुख्यमंत्री जी को क्या तकलीफ है?
जी, अच्छा जी, मैं आपकी चूँकि प्रेस कॉन्फ्रेंस होती है दोपहर में, कई चुनावी प्रॉमिसेस आते हैं, अब उन पे आना चाहता हूँ। आपने कहा कि आप 300 यूनिट बिजली फ्री देंगे, नाम लिखाओ अभियान चला जिसकी भाजपा ने चुनाव आयोग से शिकायत की है, चुनाव आयोग ने रिपोर्ट भी मांगी है। आम आदमी पार्टी ने कहा आपने उनकी पोल प्रॉमिस को चुरा लिया, कॉपी कर लिया। आपने एक बात और कही पिछले इंटरव्यूज़ में कि हम ही दे पाएंगे क्योंकि हमने बिजली घर बनाए, बिजली प्रोडक्शन के लिए यूनिट लगाई, भाजपा ने लगाई। लोगों ने एक काउंटर सवाल और किया कि जब भाजपा के टाइम पे बने ही नहीं, अगर अखिलेश जी का आर्ग्यूमेंट माने तो अखिलेश जी 300 यूनिट बिजली कैसे देंगे? दो और सप्लीमेंट्री सवाल हैं, बिजली से ही रिलेटेड है तो एक साथ बता देता हूं ताकि आप अपना पक्ष। आपने कहा सिंचाई में मुफ्त बिजली देंगे, लोगों ने कहा पूछ लीजिएगा कि कितनी जोत वालों को देंगे, ऐसा तो नहीं कहेंगे कि इतनी जोत वालों को नहीं देंगे इतनी को देंगे। ये भी पूछा लोगों ने कमेंट बॉक्स में कि कह रहे हैं बिजली के बिल माफ़ करेंगे तो जो पिछले बिल हैं क्या वो भी माफ़ करेंगे? और एक सवाल आया कि अगर सब कुछ माफ़ कर देंगे तो फिर बैलेंस शीट का क्या होगा प्रदेश के बजट की?
बहुत अच्छा सवाल पूछा। और आप पार्टी कहती कि उनसे मैंने नकल की है, तो आप पार्टी बताए कि कब नकल हुई है? आप पार्टी बताए ना कैसे नकल हुई है। और दूसरा सवाल 300 यूनिट का,
नहीं, उनका ये कहना है कि उन्होंने नवंबर में ऐलान कर दिया था कि वो यूपी में पावर में आए तो 300 यूनिट बिजली देंगे।
नहीं नहीं स्वाभाविक है। तो कोई अगर कल को मैं कहूँ कि योगी जी लैपटॉप दे रहे हैं या दुनिया में दूसरे हिस्से में लैपटॉप दे रहे हैं तो हमारी नकल कर रहे हैं, भाई ये तो योजना है। वो दिल्ली में कितनी फ्री कर रहे हैं और यूपी में कितनी फ्री की जा सकती है। और अच्छा किया बीजेपी ने, चुनाव आयोग को लिख कर दे दिया। तो हम अपनी टीम से जो एक्सपर्ट लोग हैं, जो जानकार लोग हैं, उनसे पूरी राय मशवरा कर कर के ही पहले तय किया था। और जब इलेक्शन कमीशन जवाब मांगेगा तो हम जवाब भी देंगे। और इसलिए संभव है कि यूपी का बहुत बड़ा बजट है। एक समय था जब समाजवादी सरकार सबसे ज़्यादा बिजली विभाग को बजट दे रही थी, कई हज़ार करोड़ बिजली विभाग को बजट दिया गया। मुझे खुशी है इस बात की कि यूपी में सबसे बड़ी ट्रांसमिशन लाइन अगर किसी ने बिछाई, समाजवादी सरकार में बिछाई गई। सबसे ज़्यादा बिजली के कारखाने लगाने का काम शुरू हुआ तो समाजवादी सरकार में। मैं एक एक प्लांट का नाम बता सकता हूँ, हालांकि पुरानी सरकार का शुरू किया हुआ था, लेकिन बहुत सारी चीज़ें नहीं पूरी की थी, समाजवादी सरकार आई तो पूरी की। और ललितपुर में नहीं नहीं एक एक प्लांट जो एमओयू केवल साइन किया था उन्होंने, एमओयू साइन हुआ था मायावती जी के समय पर, जो ललितपुर का बिजली का कारखाना लगना था, समाजवादी सरकार बनने पर उसको पानी मिलना, उसकी जगह को पूरा दिलवाना, उस प्लांट की और जो चीज़ें हैं उनको क्लियर करना, three into sixty super critical thermal plant वहाँ लगना शुरू हो गया।
मायावती जी के टाइम का शुरू हुआ था जी,
हरदुआगंज का समाजवादी सरकार में प्लांट लगना शुरू हुआ, six sixty super critical thermal plant. आपका निवेली लिग्नाइट, उस समय जायसवाल जी मिनिस्टर थे बिजली के, वो चाहते थे, श्री प्रकाश जायसवाल जी वो चाहते थे कि भोगनीपुर में प्लांट लगे, और मैंने कहा कि मैं जगह दूंगा और जो कुछ स्टेट गवर्नमेंट को देना होगा वो सब करूंगा।
श्री प्रकाश जैन।
उसके बाद निवेली लिग्नाइट का एक प्लांट लगा जो काम पूरा होने जा रहा है। एटा में एक बहुत बड़ा three into sixty super critical thermal plant लगने जा रहा है। अनपारा डी का प्लांट लगा है, सोलर में इन्वेस्टमेंट आया है, पनकी का क्लियरेंस किया है पावर प्लांट। तो ये इतने बिजली के कारखाने जो लगे हैं, आखिरकार होगा क्या? बिजली जब बनेगी तो आप बिजली क्यों ज़्यादा वसूलेंगे? और फिर बीजेपी ये बताए, अगर समाजवादी सरकार ने 300 यूनिट फ्री करने का वादा किया और किसानों को मुफ्त सिंचाई के लिए बिजली देने की बात कही, तो उन्होंने क्यों कहा कि 50% हम कम कर देंगे? हम भी इलेक्शन कमीशन को लिख करके देंगे कि आखिरकार जैसे ही समाजवादियों ने तय किया कि 300 यूनिट फ्री देंगे बिजली, किसानों की सिंचाई माफ़ करेंगे, ये तो सरकार में है, तो इन्होंने किससे राय मशवरा लेकर के कहा कि अब उत्तर प्रदेश की बिजली के 50% माफ़ कर देंगे? तो जो बिजली का सवाल है, 300 यूनिट फ्री होंगी घरेलू बिजली के साथ साथ। पहली सरकार में जब Samajwadi party की थी तो सब सिंचाई मुफ्त थी किसान की, आने वाले समय में भी सिंचाई मुफ्त होगी।
कई लोग ये भी इल्ज़ाम लगाते हैं अखिलेश जी कि कुछ खास ज़िलों को बिजली वितरण में वीवीआईपी ट्रीटमेंट मिलता था, मसलन कन्नौज जहाँ पे 24 घंटे बिजली आती थी और कई ज़िले थे जहाँ पे वीवीआईपी नहीं थे तो उन्हें उतनी बिजली नहीं मिलती।
मैं फिर कहूँगा, हिटलर के ज़माने में केवल एक प्रोपेगेंडा मिनिस्टर था।
जी।
ये पूरी सरकारी प्रोपेगेंडा झूठ करती है, प्रोपेगेंडा फैलाती है, ये संभव ही नहीं है। 2016 में ही उत्तर प्रदेश के मुख्यालयों पर, उत्तर प्रदेश के कमिश्नरी लेवल पर और कितना बिजली हो, और सबसे ज़्यादा फीडर सेपरेशन का काम समाजवादी सरकार में हुआ, सबसे ज़्यादा सब स्टेशन बनाने का काम समाजवादी सरकार में हुआ, उसकी वजह से आज बिजली दे पा रहे हैं। भारतीय जनता पार्टी बताए कि उन्होंने कितनी बिजली पैदा की है, कितनी बिजली बनाई है। दिल्ली की सरकार होने के बावजूद भी, डबल इंजन की सरकार होने के बावजूद भी उत्तर प्रदेश में कोई बिजली का कारखाना नया नहीं लगाया। जितने समाजवादी सरकार में लगे थे वही, और हमारे मुख्यमंत्री तो कमाल के हैं, साढ़े चार साल में बिजली के कारखाने का नाम नहीं रट पाए। आज तक उन्होंने इंटरव्यू में बिजली के कारखाने का नाम बताया हो तो बता दीजिए, आप पूरे इंटरव्यू देख लीजिए। अगर उन्होंने एक भी बार ये कहा हो कि three into six sixty super critical thermal plant हमने लगवाए हैं, या three into six sixty super critical thermal plant का काम चल रहा है। अभी हरदुआगंज गए, मैं बड़े गौर से सुन रहा था कि शायद बिजली का कारखाने का नाम लेंगे। बिजली बनना शुरू नहीं हुई, लोगों को मिलना नहीं शुरू हुई, कि उनको दिखावे के लिए दिखावटी उद्घाटन करना था तो दिखावटी उद्घाटन कर दिया। हरदुआगंज का six sixty super critical thermal plant है, वो बोले ही नहीं। तो जो मुख्यमंत्री बिजली का कारखाने का नाम नहीं रट पाए हों साढ़े चार साल में, वो इसी तरह का आरोप लगाएंगे कि हम बिजली नहीं दे पाएंगे।
आपका एक और पोल प्रॉमिस है कि अगर सांड से टकरा के किसी की मौत होती है तो पाँच लाख रुपए का आप मुआवजा देगी आपकी सरकार। सवाल ये भी आया, ये मुख्यमंत्री अपने इंटरव्यू में बहुत ज़ोर दे के कहते हैं, गाय हमारी आस्था का प्रतीक है, मेरी सरकार आते ही मैंने सारे अवैध बूचड़ खाने बंद करवाए। फिर एक सवाल ये पूछा जाता है कि जब अखिलेश जी आएंगे तो गौशालाओं को लेके और अवैध बूचड़ खानों को लेके, गौकशी की समस्या को लेके उनका क्या रुख होगा?
मुख्यमंत्री जी से अच्छा झूठ कोई नहीं बोल सकता। उन्होंने पूरे चुनाव पर ये कहा कि सभी स्लॉटर हाउस बंद करेंगे। क्या स्लॉटर हाउस बंद कर दिए उन्होंने?
उन्होंने कहा अवैध।
नहीं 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 नहीं, सरकार बनने के बाद अवैध हो गया।
जी। अच्छा,
आप उनके भाषण सुनिए, मैं तो आपसे कहूंगा कि उनके भाषण जरूर निकालिए।
आप कह रहे हैं सत्रह के पहले वो कह रहे थे बूचड़ खाने और सत्रह सत्ता में आने के बाद कहा अवैध।
हाँ, अवैध अवैध।
जी।
और सबसे ज़्यादा अब एक्सपोर्ट बढ़ा इनकी सरकार में, इसका जवाब देंगे कि नहीं देंगे? और मैं तो एक ही बात कहूँगा, उनके घर में गाय है नहीं है, भाजपाइयों के घर में मुझे नहीं पता। आज भी हमारे गांव सैफई चले जाएं, आज भी लखनऊ में देख लें, हमारे पास गाय है। पहली रोटी वो गाय को खिलाते हैं आज भी।
अग्रासन
और गाय माँ को भूखा रखने वाले लोग, भूख से जान जाने वाले, जो गाय माँ की जान गई है, भारतीय जनता पार्टी पे सबसे ज़्यादा पाप पड़ने वाला है। इतनी भूख से गाय कहीं नहीं मरी होंगी जितनी भारतीय जनता पार्टी की सरकार में गाय भूख से मरी हैं। अगर कोई दोषी है तो भारतीय जनता पार्टी है। इनको इस बार गाय माँ का भी पाप पड़ने वाला है। और मैं आपको भरोसा दिला सकता हूँ, समाजवादी सरकार बनेगी तो कैसे और बेहतर काम कर सकें जिससे गाय की देखभाल हो सके, वो फैसले और काम होगा। और जहाँ तक सांड से मरने की बात है, एक दो नहीं मरे हैं, एक दो तो नहीं मरे हैं।
जी,
उत्तर प्रदेश में न जाने कितने एक्सीडेंट हुए हैं। एक दिन तो मैं ही बच गया था सांड के एक्सीडेंट से एक्सप्रेसवे में,
कब?
अभी कुछ दिन पहले, एक डेढ़ साल पहले।
एक्सप्रेसवे तो एक्सेस कंट्रोल है, उस पर जानवर आ गया।
अरे उस पे जाने कहाँ से जानवर आ गए। मैंने रोक करके वहाँ के सिक्योरिटी ऑफिसर से कहा, मैंने कहा क्या कर रहे हो तुम यहाँ पर, जब तुम्हारे पास सीसीटीवी है, कैमरा है, चलो हम तो बच गए, हम तो बच गए, लेकिन और लोग कैसे बचेंगे।
और स्पीड में गाड़ियां होती हैं।
न जाने कितने एक्सप्रेसवे पे एक्सीडेंट हुए जानवर की वजह से, न जाने कितने परिवारों के लोगों की जान गई है। कई जगह सांडों ने मार मार के किसानों को मार दिया। किसान रात भर खेतों में पड़ा हुआ है, वो अपनी रखवाली कर रहा है खेती की। कौन जिम्मेदार इसके लिए? सरकार जिम्मेदार। और मैंने तो कई वीडियो देखे हैं, गोरखपुर में सांड एक दूसरे को लड़ रहे हैं, गोरखपुर की सड़कों पे जानवर, और कई लोगों की जान जा चुकी। इसलिए मैंने कहा कि जिन परिवारों के सदस्यों की सांड के एक्सीडेंट से जान गई है, मैं उनके परिवारों की 5 लाख से मदद करूंगा। और आप भी पूरा डेटा निकलवाएंगे तो आप खुद दुख करेंगे और ताज्जुब करेंगे कि बताओ यूपी में सांड से भी जान जा रही है।
आप गोरखपुर का जिक्र कर रहे थे, एक प्रेस कॉन्फ्रेंस में आपने चूहल के भाव में कहा कि देखिए अब मैं किसी को और टिकट नहीं दूंगा, एक को छोड़ के। आप राधा मोहन अग्रवाल का जिक्र कर रहे थे।
नहीं, राधा मोहन अग्रवाल जी से मेरे संबंध अच्छे रहे हैं, उन्होंने काफ़ी विकास किया है।
जी,
उनके साथ अन्याय भी अगर सबसे ज़्यादा किसी ने किया तो भारतीय जनता पार्टी ने किया है उनके साथ।
तो उन्होंने कोई संपर्क किया आपसे टिकट के लिए?
नहीं, मेरा कोई संपर्क नहीं हुआ उनसे।
तो अभी गोरखपुर में कैंडिडेट लॉक नहीं हुआ आपका?
नहीं, गोरखपुर में कैंडिडेट जो Samajwadi party से टिकट मांग रहे हैं उन्हीं पर विचार Samajwadi party करेगी।
अच्छा, एक आपकी और पोल प्रॉमिस है जिस पे बहुत फीडबैक आया, पुरानी पेंशन व्यवस्था। आपने कहा आप सत्ता में आए तो पेंशन व्यवस्था लाएंगे। लोगों ने सवाल किया कि जब ये पेंशन व्यवस्था खत्म की गई थी 2004-5 में, तब आपके पिताजी Mulayam Singh Yadav जी की सरकार थी, तब तो कुछ किया नहीं, अब कैसे मान लें?
ये पुरानी पेंशन कब ख़त्म हुई है इसकी रिसर्च आपको भी करना चाहिए, और मुझे लगता है कि जब आप जानकारी करेंगे तो आप पाएंगे कि किन की वजह से ये पुरानी पेंशन ख़त्म हुई है।
जी।
दूसरी बात यह है कि पुरानी पेंशन बहाल करने के लिए Samajwadi party ने बाकायदा वित्त विभाग के जो अधिकारी काम करते थे उनसे राय ली, कई फाइनेंशियल एक्सपर्ट जो उत्तर प्रदेश को फाइनेंशियली ठीक समझते हैं और जानकारी रखते हैं उनसे राय ली, और छः महीने लगभग इन कर्मचारी संगठनों से मैं मिला हूँ, उसके बाद मैंने फैसला लिया है।
जी।
सवाल ये है कि क्या भारतीय जनता पार्टी के मुख्यमंत्री जी खुद नहीं चाहते थे? उन्होंने क्या आश्वासन नहीं दिया?
कमेटी बनाई थी एक।
उन्होंने कमेटी बनाई थी। आखिरकार कमेटी क्यों बनाई आपने? आप साढ़े चार साल क्या करते रहे जब कर्मचारी आपसे मांग कर रहे थे कि पुरानी पेंशन बहाल हो? कई स्टेट्स में पुरानी पेंशन चल रही है, तो अगर दूसरी स्टेट में चल सकती है, उन्होंने कुछ व्यवस्था की होगी। उत्तर प्रदेश का तो उनसे ज़्यादा बजट है, उन स्टेटों से ज़्यादा बजट उत्तर प्रदेश का है जिन प्रदेशों में पुरानी पेंशन चल रही है।
अखिलेश जी, एक जी।
इसलिए मैं आपको भरोसा दिलाता हूं और तमाम कर्मचारी संगठन जो काम कर रहे हैं, मिले हैं मुझसे समय समय पर और आंदोलनों में आए हैं, सभाओं में आए हैं, उन्होंने खुद कार्यक्रम किए हैं, पुरानी पेंशन बहाल होगी, इसके लिए पूरी Samajwadi party ने तैयारी की है।
एक काउंटर आर्ग्यूमेंट ये भी आता है कि आप 12 से 17 सीएम रहे तब भी बहाल कर सकते थे।
नहीं, लेकिन पोल प्रोमिसेस इस बार किए हैं, मैं समझता हूँ इस बार ज़्यादा मुझसे मिले हैं। बारह से पहले मुझसे संगठन के लोग कभी नहीं मिले, इतने कभी नहीं मिले।
अच्छा।
और दुख की बात बोलें या तकलीफ़ की बात बोलें, जब भी कोई Samajwadi party अच्छा काम करती है, भारतीय जनता पार्टी के मुख्यमंत्री जी को अब्बा जान जरूर याद आ जाते हैं।
उन्होंने कहा, मैंने ये सवाल भी पूछा, कहा कि क्या कोई असंसदीय शब्द है अब्बा जान, उनको क्यों आपत्ति होती है इतनी इस शब्द से?
नहीं, हमें कोई आपत्ति नहीं है, लेकिन हमें आपत्ति यही है कि उन्हें क्यों अब्बा जान याद आ जाता है। मान लीजिए तीन सौ यूनिट बिजली दे रहे हैं, पुरानी पेंशन बहाल कर रहे हैं, लैपटॉप डिस्ट्रीब्यूशन होगा। हमारे मुख्यमंत्री तो वो हैं जिन्होंने लैपटॉप नहीं चला पाते,
वो अब्बा जान कह के कह रहे थे कि राशन कहीं का कहीं चला जाता था।
तो वो क्या कर रहे थे? अगर साढ़े चार साल वो क्या कर रहे थे? अगर राशन कहीं जा रहा था तो क्या कर रहे थे साढ़े चार साल आप?
वो यही बोल रहे हैं कि पहले जा रहा था, हमने ठीक कर दिया, ऐसा वो कहते हैं मंच पे।
इससे बेहतर व्यवस्था समाजवादी सरकार में थी, और अगर कहीं जा रहा था तो कार्रवाई क्या की उन्होंने? इसीलिए मैंने कहा भारतीय जनता पार्टी से अच्छा झूठ को नहीं बोल सकता।
कई राशन वालों पे तो एसटीएफ कार्रवाई हुई। अच्छा, एसटीएफ से ध्यान आया अखिलेश जी, लोगों ने ये भी कहा कि जब Akhilesh Yadav मुख्यमंत्री थे तो एसटीएफ और एटीएस उसको नख दंत विहीन कर दिया गया था। तो उन्होंने इंफ्रास्ट्रक्चर लेवल पे तो बहुत काम किया, सर्विसेज शुरू करवाई, लेकिन जो लॉ एंड ऑर्डर का काम होता है कि एटीएस जाके जगह जगह एसटीएफ काम कर रही है, उसका अगर आप नंबर ऑफ उनके ऑपरेशंस देखेंगे तो घट गए थे।
देखिए, जहाँ तक पुलिस को अच्छे काम करने के लिए आगे बढ़ाना, प्लस पुलिस को इंफ्रास्ट्रक्चर देना और स्ट्रक्चर चेंजेस लाना सबसे ज़्यादा समाजवादियों ने किया। जिन एटीएस की बात कर रहे हैं, ऑफिस को ज़्यादा बनाना, नई बनाना ऑफिस समाजवादी सरकार में हुआ है। मैंने कई पहले भी गिनाए थे कि इस पुलिस के लिए क्या क्या काम किया। पुलिस विभाग के जो हमारे सिपाही हैं, हेड कांस्टेबल, उनका मनोबल बढ़ाने के लिए सबसे ज़्यादा प्रमोशंस किए गए। सवाल ये है कि एसटीएफ की जांच कौन करेगा? इस सरकार में जिस तरीके से,
आपने जिन चार अधिकारियों के नाम दिए उसमें अमिताभ यश भी हैं जो एसटीएफ के मुखिया हैं।
बिल्कुल जिस तरीके से अन्याय हुआ है, जिस तरीके से लोगों के साथ इस एसटीएफ ने अन्याय किया, उसकी जांच कौन करेगा?
एसटीएफ ने अन्याय किया कैसे?
बहुत सारी घटनाएं हैं जिसमें अन्याय हुआ है और जिस समय जांच होगी वो चीज़ें सब बाहर आएंगी।
ये एसटीएफ की घटनाओं की बात हो रही है। एक सवाल मैं ईमानदारी से बता देता हूँ, छूट गया था वहाँ पूछना। जब हम लोग आजम खान साहब इन सब की बात कर रहे थे तब अंसारी परिवार का भी जिक्र आया कि गुड़ खाएं गुलगुले से परहेज जैसी बात है। आप 2017 में बहुत खिलाफ थे कि मुख्तार अंसारी का परिवार आपके साथ जुड़े पॉलिटिकली, आपने विरोध भी किया था। अब सिबगतुल्लाह अंसारी को आपने ले लिया और राजभर जी को लगा दिया ड्यूटी पे कि वो मुख्तार अंसारी को एकोमोडेट कर लें। और एक बात अतीक अहमद की भी आई कि आप बहुत नाराज़ थे और 2016 का एक प्रसंग जब आपने उन्हें मंच से उतरवा दिया था, क्या हुआ था उस मंच पे
नहीं, कभी नहीं उतरवाया मैंने मन से, किसी को मन से नहीं उतरवाया और कोई नहीं उतरवाया,
अतीक अहमद को? 2016 में ऐसा कुछ भी नहीं हुआ था। वो आपके पास आके फोटो खिंचवाने की कुछ कोशिश कर रहे थे, आपने संकेत किया।
नहीं नहीं किसी को मैं नहीं उतरवाया, वो सब मंच पे रहे होंगे। और जहाँ तक सवाल
जी। मुख्तार अंसारी
सिबगतुल्लाह साहब का है, उनके ऊपर कोई मुकदमा नहीं है और वो पहले भी विधायक रह चुके हैं।
जी। जी।
उन पर अगर कोई मुकदमा हो तो बताएं, उन पर कोई मुकदमा नहीं है।
तो आपका अलायंस सिबगतुल्लाह अंसारी से है, मुख्तार अंसारी से नहीं है।
सिबगतुल्लाह अंसारी साहब हमारी पार्टी में आए हैं, हाँ, और कोई हमारी पार्टी में नहीं आया है।
अच्छा, एक और जनाब थे जो आपकी पार्टी के साथ गठजोड़ चाह रहे थे, पर लोगों ने कहा कि आप मिले भी नहीं, रघुराज प्रताप सिंह उर्फ राजा भैया।
नहीं, मेरा, मेरा उनसे कोई संपर्क नहीं हुआ इस बात को लेकर के गठबंधन होगा कि नहीं होगा।
आपकी एक क्लिप वायरल हुई जिसमें आपने पूछ दिया कौन राजा भैया, प्रतापगढ़ के ही दौरे पे थे शायद आप।
नहीं, बिल्कुल मैं प्रतापगढ़ था और बार बार एक पत्रकार सवाल पूछ रहा था, मैंने कहा मैं जवाब नहीं देना चाहता हूं तो आप क्यों पूछ रहे हो बार बार?
उन्होंने गठजोड़ के लिए संपर्क किया आपसे?
नहीं, हमारी पार्टी से कोई गठजोड़ ना होने वाला है उनका।
अच्छा, नहीं होने वाला है। चलिए आखिरी में मैं देखिए एक सवाल इस पे तो नौजवान मुझे दौड़ा लेंगे। आप 10 लाख नौकरी की कुछ बात कर रहे हैं?
नहीं, दस लाख नहीं, अभी फ़िलहाल मैंने केवल एक का एक दो दो विषय अलग अलग हैं।
जी।
एक बात मैंने ये कही कि गवर्नमेंट में जितने भी खाली पद हैं वो भरे जाएंगे, वो मैं मैनिफेस्टो में लेकर के आऊँगा।
अच्छा,
और परीक्षा नियम से हो और परीक्षा समय से हो,
नौजवानों ने पूछा है कि कोविड में उनके दो साल वेस्ट हो गए, क्या आप एज रिलैक्सेशन देंगे दो साल का?
नहीं, एज रिलैक्सेशन का काम तो डबल इंजन की सरकार को देना चाहिए, क्योंकि दिल्ली से लेकर के लखनऊ राज्य में मैं विचार करूंगा उस पर, और क्योंकि बहुत सारे बच्चे मांग कर रहे हैं इस बात के कि एज का रिलैक्सेशन उनको मिलना चाहिए।
राज्य की भर्तियों की बात हो रही है।
कुछ बच्चे सुप्रीम कोर्ट तक गए। पिछली बार भी मुझे याद है जब इलाहाबाद से एक बच्चे आए थे, वो कुछ एज बढ़ाने की बात कर रहे थे, तो Samajwadi party ने उनकी भी बात मान करके परीक्षा में जो एज बार था उसको बढ़ाने का काम किया था। इसलिए हमारे मैनिफेस्टो का इंतजार करिए, ये तमाम चीज़ें कि कितने रिक्त पद हैं उनको सभी सरकारी विभागों के रिक्त पदों को भरा जाएगा एक। और जो अभी मैंने प्रॉमिस किए जो मैनिफेस्टो से पहले आने से पहले, वो ये कहा कि आईटी सेक्टर में, अभी केवल मैं आईटी सेक्टर की बात कर रहा हूँ, गवर्नमेंट में कितनी नौकरी मिलेगी वो अलग बात है। आईटी सेक्टर में मैंने इसलिए कहा कि 18 लाख से ज़्यादा जब Samajwadi party लैपटॉप बांट सकती है, क्योंकि 22 तारीख को मैंने अनाउंस किया और कहा कि 22 लाख लोग बच्चों को अच्छी नौकरी, क्वालिटी जॉब्स आईटी सेक्टर में मिल सकती है, उस दिशा में समाजवादी लोग काम करेंगे और उन बच्चों को नौकरी दिलाने का काम होगा, रोजगार दिलाने का। और इसलिए कहा केवल एक अगर हम एससीएल कैंपस देखें तो साढ़े पाँच हज़ार बच्चे काम कर रहे हैं। अभी मैंने सैमसंग के एक्सपेंशन की नौकरी की बात नहीं की, मेट्रो जो बन रही है उसमें कितने इंजीनियर्स या प्रोफेशनल्स को काम मिला वो नहीं। और इधर जिस तरीके से आईटी सेक्टर में बदलाव हुआ है या टेक्नोलॉजी जिस तरीके से हर काम में आ गई है, तो संभव है कि बड़े पैमाने पे नौजवानों को नौकरी रोजगार मिल सकता है।
इसमें एक सप्लीमेंट्री सवाल अखिलेश जी ये भी आया कि आरक्षण का ईडब्ल्यूएस आरक्षण को लेके आपका क्या रुख है?
देखिए, जो मूल भावना थी आ, मंडल कमीशन की, उस मूल भावना से खिलवाड़ नहीं करनी चाहिए। और मुझे याद है जब शुरुआती दौर में लोग ये आरोप लगाते थे कि बताइए पिछड़े कंपटीशन नहीं कर सकते हैं, दलित कंपटीशन नहीं कर सकते हैं, और ये आरक्षण के बहाने देखो क्या नौकरी रोजगार पा रहे हैं। लेकिन अगर इधर हम मेरिट देखें, चाहे पिछड़ों की, दलितों की, तो वो जनरल की मेरिट से भी अच्छी हैं, तो कंपटीशन कहाँ बचा?
बिल्कुल।
तो पहले जो जनरल में लोग आ जाते थे, जनरल से भी कंपटीशन करते थे, वो सब पाबंदियां बीजेपी ने लगाई हैं। तो इसलिए मूल भावना से मंडल कमीशन के खिलवाड़ नहीं होनी चाहिए, और मूल भावना से खिलवाड़ करने का काम भारतीय जनता पार्टी कर रही है।
आर्थिक रूप से तो आप ये जो दस फीसदी ई डब्ल्यू एस रिजर्वेशन है इसके खिलाफ हैं?
उसको लेकर के सुप्रीम कोर्ट को भी गए लोग। आप देखिए नीट के मामले में क्या एफिडेविट लगाना पड़ा।
जी।
जब एफिडेविट लगाना था सरकार को, एफिडेविट नहीं लगाया सरकार ने, फैसला ले लिया। क्या देश नहीं जानता ये, बच्चे नहीं जानते? ये भारतीय जनता पार्टी की देन नहीं है, ये कोर्ट ने उन्हें राहत दी थी।
जी। जी।
तो मैं ये कहूँगा कि जो मंडल कमीशन की मूल भावना है उससे खिलवाड़ नहीं होनी चाहिए। बाबा साहब भीमराव अंबेडकर जी ने जो अधिकार दिए उनसे खिलवाड़ नहीं होनी चाहिए।
ईडब्ल्यूएस रिजर्वेशन को लेके Samajwadi party के राष्ट्रीय अध्यक्ष का रुख क्या है, होना चाहिए कि नहीं होना चाहिए?
मैं आपसे ये कहना हूँ कि मंडल कमीशन में के जो मूल भावना थी उससे खिलवाड़ नहीं होनी चाहिए।
हमारा सोशल मीडिया पार्टनर है कू ऐप, इस पे बहुत सारे सवाल आए, भीड़ लगी थी, मैंने दस ही सवाल चुन लिए हैं, आप एक एक लाइन में भी चाहें जवाब दे सकते हैं क्योंकि समय की भी कमी है। कल्पना यादव का सवाल है कि बीजेपी ये लगातार कह रही है कि लड़कियां उनके राज में ज़्यादा सुरक्षित हैं, सपा कह रही है कि ये भ्रम बना रहे हैं। तो उनका सवाल है कि अगर बीजेपी ये भ्रम भी बना पा रही है, परसेप्शन भी बना पा रही है, तो सपा अपने राज में ऐसा परसेप्शन क्यों नहीं बना पाई कि लड़कियां ज़्यादा सेफ हैं?
वन ज़ीरो नाइन ज़ीरो को एप्रिसिएशन सुप्रीम कोर्ट तक ने दिया था और आज हम स्टैटिस्टिक्स देखें, अगर हम एनसीआरबी का आंकड़े देखें तो सबसे ज़्यादा ख़राब आंकड़े अगर कहीं हैं महिलाओं को लेकर के, बेटियों को लेकर के, तो उत्तर प्रदेश के, और हाथरस जैसी घटना कौन भूल सकता है।
प्रभाकर द्विवेदी का सवाल है, सपा का भविष्य क्या है, अखिलेश के बाद परिवार या कार्यकर्ता?
भविष्य में कुछ भी हो सकता है।
रमन का सवाल है, सपा गठबंधन में अति पिछड़ों को तो ला रही है लेकिन दलित समाज पर काम नहीं। ये सवाल मैं भी पूछना चाहता हूँ। Samajwadi party की जब हम परसेप्शन की बात करते हैं, बैटरी ऑफ लीडर्स की बात करते हैं, तो ये एक चीज़ दिखती है कि उतना असर जो हमारे पास पोस्ट पोल डेटा भी आता है अलग अलग एजेंसीज का, दलित वोटर्स में सपा का उतना होल्ड नहीं दिखता है अब तक के चुनाव में।
आ, Samajwadi party के संगठन में भी और Samajwadi party आ, उस समाज को और इस समाज को बढ़ाने के लिए लगातार काम करी और बड़े पैमाने पे जोड़ा है।
विकास यादव का सवाल है, 2017 में कौन सी गलतियां रहीं जो आप नहीं दोहराना चाहेंगे इस चुनाव में, जो 17 के कैंपेन में आपसे गलतियां हुई and you don't want to repeat?
नहीं, कोई गलती नहीं हुई। आ, जनता इस बार भारतीय जनता पार्टी को सबक सिखाने के लिए तैयार है।
असद परवेज का सवाल है कि भाजपा के ध्रुवीकरण को कैसे रोकेंगे, क्या है Akhilesh Yadav की स्ट्रेटजी?
हम सबको मिलकर के जो गंगा जमुनी की तहजीब या जो भाईचारे की तहजीब है उसको बनाए रखना है। भारतीय जनता पार्टी के प्रचार में नहीं फंसना है।
देव का सवाल है कि सपा क्या यूपी की पार्टी बन के रहेगी, राष्ट्रीय प्रचार प्रसार इसका कब होगा, कैसे होगा, कोई योजना है?
Samajwadi party उत्तर प्रदेश में भी है, Samajwadi party में महाराष्ट्र में दो विधायक हैं, Samajwadi party उत्तराखंड में भी है, Samajwadi पार्टी मध्य प्रदेश में भी एक विधायक है, पिछला चुनाव लड़े थे, कई हमारे नंबर दो पे हैं।
एमपी में भी कुछ सीटों पे चुनाव लड़ते हैं जी।
Samajwadi party आंध्र प्रदेश में भी है, तमिलनाडु में है, लेकिन क्योंकि उत्तर प्रदेश में इस समय चुनाव है, उत्तर प्रदेश के बाहर बड़ा फैलाव नहीं हो पाया। आने वाले समय में देखेंगे उत्तर प्रदेश के बाहर भी Samajwadi party दिखेगी।
अवनीश का सवाल है कि क्या किसान क्रेडिट कार्ड पर भी माफी देंगे ऋण की?
आ, किसानों के लिए सुविधाएं लेकर के आएंगे मैनिफेस्टो में।
अभी क्रेडिट कार्ड को लेके तय नहीं किया है।
नहीं, क्रेडिट कार्ड को लेकर के नहीं, लेकिन किसानों को राहत देने का काम और इंटरेस्ट फ्री कितना लोन दे सकते हैं उस दिशा में काम करेंगे।
अच्छा, ये आदिल का सवाल है कि एआईएमआईएम से गठबंधन क्यों नहीं किया, करते तो वोट नहीं बटता।
एआईएमएम और उस दल से गठबंधन की कभी बात ही नहीं हुई, इसलिए कभी Samajwadi party आगे नहीं बढ़ी।
राजीव वर्मा ने पूछा है कि यूपी का कोई सीएम पूरे सूबे का सीएम क्यों नहीं होता है? कोई सब अपने अपने क्षेत्र पकड़ लेते हैं, वहां जमकर विकास कराते हैं, बाकी जगह उतना नहीं, वीआईपी इलाके बन जाते हैं, किसी के राज में कोई, किसी के राज में कोई।
Samajwadi party की कोशिश थी कि पूरे उत्तर प्रदेश में जगह जगह विकास किया है और आप किसी डिस्ट्रिक्ट में आप पूछिए, मैं ये बता सकता हूँ कि किस डिस्ट्रिक्ट में क्या काम किया है। मुजफ्फरनगर वाया देवबंद सहारनपुर अगर किसी ने फोर लेन सड़क बनाई तो समाजवादियों ने बनाई। मेडिकल कॉलेज जो काम चल रहा था आगे बढ़ा सहारनपुर में बना। बिहार से जोड़ने वाला सबसे बड़ा पुल बलिया में समाजवादी सरकार में बना। आपका इस नेपाल को जोड़ने के बाद नानपारा तक सड़क समाजवादी सरकार में बनी, बहराइच से लेकर के तो किसी में भी कह सकते हैं, मतलब आप जिला पूछिए मैं बता सकता हूँ कि किस जिले में क्या काम किया।
तो आप कह रहे हैं कि सब जिलों में किया आपने। विजय सिंह का सवाल, ये आखिरी सवाल jamghat का, कि एक दौर था जब नारा लगता था मिले मुलायम काशी राम, हवा हो गए जय श्री राम, और वहां से सपा की जर्नी शुरू हुई और अब Samajwadi party कह रही है कि हम परशुराम की मूर्ति लगाएंगे। सपा को भी इस तरह से जो सो कॉल्ड फॉरवर्ड कास्ट हैं या ब्राह्मण समाज है उसको लुभाने के लिए ये प्रतीकों की राजनीति करनी पड़ रही है, यात्राएं करवानी पड़ रही हैं। मनोज पांडे और माता प्रसाद पांडे और अभिषेक मिश्रा, इन सबको आगे करके, तो ये किस तरीके का पॉलिटिकल शिफ्ट आ गया कि लोहिया के ज़माने की पार्टी, जो नारा लगता था संसोपा की यही पुकार, पिछड़े पावे सौ में साठ, संख्या भारी हिस्सेदारी, और अब परशुराम की मूर्ति लगाने की नौबत आ रही है।
नहीं, जो समाजवादी मुद्दे थे वो आज भी मुद्दे हमारे हैं। जाति जनगणना हो, आबादी के हिसाब से हक और सम्मान मिले, वहीं अगर परिस्थितियों के हिसाब से और जो हमारे पार्टी के लोग हैं, जो पार्टी से जुड़े लोग हैं, अगर उनकी भावना, उनकी आस्था किसी चीज़ में, अगर उनके कार्यक्रमों में शामिल हो रहे हैं तो इसमें कोई आपत्ति नहीं है। और हम समाजवादी लोग तो हर भगवान को मानने वाले लोग हैं और मैं खुद भगवान विष्णु के सभी जितने भी अवतार हैं सबको मानता हूँ।
आप सुन रहे थे Samajwadi party के राष्ट्रीय अध्यक्ष, उत्तर प्रदेश के पूर्व मुख्यमंत्री और आजमगढ़ से सांसद Akhilesh Yadav को। ये पूरी बातचीत आपको कैसी लगी कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइए। अखिलेश जी, आपने jamghat के लिए इतना समय दिया, बहुत बहुत धन्यवाद और चुनाव के लिए बहुत बहुत शुभकामनाएं।
बहुत धन्यवाद आपका, thank you so much.